तो बच्चे <clears throat> प्रीवियस लेक्चर में हमने यार क्या पढ़ा था बच्चे जी? तो प्रीवियस लेक्चर बच्चे हमने स्टडी किया था about how to find average molecular mass या एवरेज ग्राम एटॉमिक मास या एवरेज एटॉमिक मास अगर परसेंटेज दिया हो तो कैसे निकालेंगे हम? आवाज आ रहा है मेरा हर किसी को बच्चे? ठीक है,
Yes sir.
चलो गुड, ठीक है। एंड आज के लेक्चर में हम लोग जो पढ़ने वाले हैं बच्चे जी, वो हम लोग about the vapour density and density के बारे में डिटेल से पढ़ने वाले। फिर बच्चे जी हम लोग परसेंटेज यील्ड या परसेंटेज कॉम्बिनेशन इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे बच्चे जी, ठीक है। तो हाँ, सबसे पहले हम बात करेंगे फर्स्ट, अच्छा जो प्रीवियस लेक्चर में आपने पढ़ा था उस पर हम लोग क्वेश्चंस करते हैं, फिर बच्चे हम लोग आगे की बात करेंगे। जैसे मान लो क्वेश्चन ऐसा है कि बच्चे एयर में हम लोग मान रहे हैं कि नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन है। क्या बच्चे जी? नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन, ठीक है, नाइट्रोजन है एंड बच्चे जी ऑक्सीजन, N2 है एंड O2 है, ये हम लोग एज्यूम कर रहे हैं। और N2 जो है इस ए दिया हुआ बच्चे जी 80% बाय वेट, ये है बच्चे 80%। एक बार बाय moles करेंगे और बाय वेट करेंगे, बाय moles, ठीक है ना। तो find the average, average molecular mass of air, average molecular mass of air find करना है। सोल्व करो तो इसको, यस, और आपको इसका आंसर रिप्लाई करना है। एज ए सीआरएम को मैं ज्वाइन किया हूँ, विदाउट जो होस्ट नहीं है उस पर आपको भेजना है बच्चे। यस, तो नाइट्रोजन का बच्चे बाई moles परसेंटेज दिया हुआ है 80%। रिप्लाई करनी बच्चे जी कि average atomic mass, average molecular mass क्या होगा एयर का, और एयर में क्या है, नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन है मेनली बच्चे। सोल्व करो बच्चे जी, 2 मिनट का टाइम दिया आपको सोल्व करने के लिए।
डन बच्चे, हम्म, ठीक है, वेरी नाइस बच्चे, यस वेरी गुड बच्चे, यस बच्चा फोर आया बच्चा, वेरी गुड यस। कोई और एक रिप्लाई करो, उसके बाद मैं सॉल्व करूँगा जी। ठीक है बच्चे, Prisha ji yes very good Prisha, very good बच्चे, श्रेया बच्चे जी वेरी नाइस। चलो अब मैं फॉलो रिप्लाई करते रहो, अब मैं इसको सोल्व करता हूँ। तो बच्चे परसेंटेज बाय moles दिया हुआ है, तो हमारे पास बच्चे जी N2 है, हमारे पास O2 है, और मॉलिक्यूलर मास, मॉलिक्यूलर मास कितना होगा, व्हाट इज मॉलिक्यूलर मास, या ग्राम मोलर मास बोल सकते हैं, ग्राम मॉलिक्यूलर मास या molar mass, GMM, GMM, gram molecular mass या मोलर मास कितना होगा चाहिए नाइट्रोजन के लिए, तो इट इज बच्चे 28, इट इज 28, एंड ऑक्सीजन के लिए बच्चे 32, 32। नाउ परसेंटेज बाय moles दिया हुआ है, इट मीन्स दैट मोल दिया हुआ है, परसेंटेज बाय मोल जो दिया होगा उसको आप क्या मान लोगे, moles मान लोगे। It is given how much, it is given 80%, तो 80 moles मान लोगे इसका नाइट्रोजन का, ये कितना हो जाएगा बच्चे जी, 100 माइनस 80, 100 माइनस 80, डायरेक्ट फॉर्मूला भी लिखाया था आपको, जो इसका डायरेक्ट फॉर्मूला आपके पास अवेलेबल है। यस बच्चे जी वेरी गुड, ध्रुव बच्चे जी वेरी नाइस। नाउ ये तो हो गया mole, now find the mass, क्योंकि बच्चे जी एवरेज मोलिकुलर मास क्या होता है? Total mass divide by total moles. Since percentage by moles है तो टोटल moles कितना हो जाएगा बच्चे जी? 100। टोटल moles इज 100। तो बच्चे हम क्या करेंगे, टोटल वेट निकाल लो, बाई 100 से डिवाइड कर दो। तो moles टोटल वेट कैसे निकालोगे बच्चे? मोलर मास 28 है एंड 80 is the number of moles, तो क्या होता है वेट, क्या होता है बोलो? इट इज moles इनटू या molecular mass into moles, molecular mass into moles. Here क्या आ जाएगा जी? यस, 32 इंटू 20, ठीक है ना। अब अप्लाई करो यार फॉर्मूला पे, तो average, average GMM of air will be, formula तो यही बचे जी, टोटल मास डिवाइड बाय बोलो टोटल moles. टोटल मास बचे जी कितना हो जाएगा, तो 28 into 80 plus 32 into 20 divide by 100। अब इसको सोल्व कर लो, ठीक है, इसको सोल्व कर लो। अभी चाहो तो कैलकुलेटर यूज कर सकते हो, but calculator use as a student नहीं करना चाहिए। तो 28 into 80 plus 32 into 20, it is 28.8, 28.8। और ग्राम हमने यूज किया है तो ग्राम, सो बिल्कुल सही आंसर है जी 28.8 ग्राम। सो देख लो बच्चे एक बार, जिनको भी गलत हुआ है, जिनको नहीं आया बच्चे जी एक बार लिख लो इसको, write down this things. Done बच्चे जी, हो गया, तो एक बार लिखो। और डायरेक्ट फार्मूला है, फार्मूला भी यूज कर सकते हो। फार्मूला क्या था? Yes, A one, A one into X plus A two into hundred minus X divide by hundred, जहाँ ए वन क्या था, ग्राम एटॉमिक मास था, ए टू भी ग्राम एटॉमिक मास था, और एक्स इज द परसेंटेज था बच्चे जी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए वन के जगह पे 28 हो जाएगा, ए टू की जगह पे 32, मतलब यहाँ पे ग्राम एटॉमिक मास नहीं, ग्राम मोलिकुलर मास यूज कर लेंगे। तो जो भी एटॉमिक था वहाँ पे हम मोलिकुलर के टर्म में यूज कर लेंगे, ठीक है। ये हो गया, उसके बाद इसको कॉपी कर लो, इसको कॉपी कर लो बच्चे।
डन बच्चे, हो गया। और ट्राई करो बच्चे टीचर से इंटरेक्ट करने का, इसका आंसर रिप्लाई करने का, नहीं तो दिक्कत होगी बच्चे, मतलब आपका उतना अच्छा से आप नहीं क्लास को समझ पाओगे अगर इंटरेक्ट नहीं करोगे। तो सेम क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ, सेम क्वेश्चन सेम। हमारे पास N2 है, N बचे जी O2 है, एयर में दोनों है बच्चे जी। अब 80% बाई वेट है बच्चे जी, बाई वेट है। Calculate average GMM of air. Same question है बच्चे जी, यस, यहाँ पे चेंज मैं कर दिया, परसेंटेज बाई moles नहीं देकर परसेंटेज बाई वेट दे दिया। कि समटाइम बच्चे एग्जाम में नहीं दिया जाता है परसेंटेज, तो वेट लेके करो या देख लो ऑप्शन क्या है उसके आधार पर देखना बच्चे आप। सोल्व इट, देखो क्या आ रहा है।
ठीक है बच्चे, प्रीसा ओके, ठीक है बच्चे, अमन बच्चे जी वेरी गुड। अभी के लिए आप कैलकुलेटर यूज कर लो अगर कैलकुलेटर कैलकुलेट करने में प्रॉब्लम हो रहा है बच्चे जी, बट आफ्टर क्लास बच्चे उसको प्रॉपर कैलकुलेशन करना खुद से, टेक योर टाइम और कैलकुलेशन करना। अगर क्लास में आप जल्दी आंसर करना चाहते हो तो कैलकुलेटर यूज कर लो, ठीक है ना। हम्म, रिप्लाई करो और लोग बच्चे। हाँ बच्चे और लोग रिप्लाई करो, देखो क्या आ रहा है बच्चे। यस बच्चे देख लो, तो मैं सोल्व करता हूँ बच्चे जी, अगर आपको सोल्व हो जाए बच्चे जी तो आप रिप्लाई करना। तो बच्चे यहाँ पे क्या दिया हुआ है, परसेंटेज बाय वेट दिया है, it is not given percentage by moles. तो बच्चे जब परसेंटेज बाय वेट दिया हो ना तो टोटल वेट इज 100। जब परसेंटेज बाय वेट दिया हो तो टोटल वेट इज 100, और प्रीसा आपने यही यूज किया है, वेरी गुड। तो ठीक है, हम लोग देखते हैं आगे यार। हमारे पास N2 है और यहाँ पे O2 है, और जीएमएम तो जरूरत है ही बच्चे जी, ग्राम मॉलिकुलर मास या आप मोलर मास बोल सकते हो, और इट इज फॉर नाइट्रोजन के लिए 28 और 32, ये जरूरत है ही बच्चे जी। नाउ बच्चे विल टॉक अबाउट, हाँ बच्चे रक्षित बच्चे जी वेरी नाइस बच्चे जी, देखते हैं सही है या गलत है बच्चे जी। नाउ बच्चे विल टॉक अबाउट जीएम तो हो गया बच्चे जी, नेक्स्ट किसकी बात करोगे आप? ये बच्चे मैं लास्ट क्लास में बोला था बच्चे फॉर्मूला अच्छे से जरूर याद करना बच्चे, जो भी आपको फॉर्मूला लिखा हुआ है उसको एक पेज पे लिखो, एवरीडे क्लास में जो फॉर्मूला सिखाया जाएगा उसको पेज पे लिखो और उसको बार बार याद करो, या उसी में बॉक्स बना दो, बॉक्स बना के बच्चे उसको हाईलाइट कर दो और बार बार बच्चे याद करना है बच्चे, रिविजन करते रहना पूरे वीडियो है। तो बच्चे जीएमएम हो गया बच्चे। नेक्स्ट बच्चे will talk about, uh, percentage by weight is given.
Percentage by weight is given और that will be the total weight. It is given बच्चे जी 80%, तो हम लोग 80 ग्राम मान लेंगे और it, it will be 100 minus 80 that is 20। अरे परसेंट है बच्चे तो यही इसी को हम लोग वेट मान लेंगे, हम लोग बच्चे इसी को वेट मान लेंगे। नाउ बच्चे हमारे पास है, अब बच्चे देखो वेट इज गिवन, अब क्या चाहिए, total weight is given 100, percentage by weight है तो टोटल वेट इज गिवन 100 बच्चे जी। सुजीत बच्चे जी वेरी गुड बच्चे, श्रेया बच्चे वेरी नाइस, ठीक है। देखते हैं बच्चे जी, तो percent by weight is given, अब मुझे क्या चाहिए, मोल चाहिए, तभी तो यार डिवाइड करेंगे हम लोग total weight by total moles, तो मोल चाहिए मुझे। तो मोल कैसे निकालोगे, मोल कैसे निकालोगे जी, तो अगर वेट पता हो divide by gram molecular mass कर दो, तो वेट पता है ना यार 80, तो यहाँ पे कैसे निकालोगे जी, this is 80 divide by gram molecular mass that is 28, यहाँ क्या है 20 डिवाइड बाई 32, 20 डिवाइड बाई 32। अब हो गया बच्चे जी क्वेश्चन सोल्व, इतना अगर आपने सोच लिया, ठीक है बच्चे। गौरी जी बच्चे देखते हैं हम लोग अब क्या बच्चे जी, what is formula, average gram molecular mass of air is equal to total mass, total mass by total mass by total moles, यही तो है ना यार, यही तो है। टोटल मास कितना बचे जी, 100 डिवाइड बाई टोटल moles कितना बचे जी, तो फर्स्ट बचे नाइट्रोजन का moles कितना है 80 बाई 28 प्लस ऑक्सीजन का कितना बचे जी 20 बाई 32, और जो आएगा वो आंसर हो जाएगा बच्चे जी। तो 100 divide by 80 divide by 28, 80 divide by 28 plus 20 divide by 32, ए आएगा बच्चे जी, it is equal to 28.7, 28.7 बच्चे, देख रहे हो। तो अब देखो अभी आपने निकाला बच्चे जी बाई वेट निकाला तो कितना आया 28.8 और बाई मास 28.7, ठीक है ना। तो अगर एग्जाम दे रहे हो और ऐसा आ जाए एयर का एवरेज वेट पूछने के लिए और बाई वेट बाई मा बाई वेट या बाई moles नहीं दिया हो तो किसी से भी कर लेना, ठीक है, क्योंकि क्या है आंसर आसपास है ना 28.7 है 20, जनरली बच्चे बाई वेट किया जाता है, बट ठीक है आप किसी से भी कर लेना, ऑप्शन देख लेना, ऑप्शन देख के करना चाहिए, ठीक है ना। तो इसको लिख लो बच्चे, इसको लिख लो।
हाँ बच्चे कैलकुलेशन करके दिखाओ बच्चे जी, डिवीजन आता है बच्चे बेटा 28 से। चलो देखो it is not a calculation class, but calculation के लिए बच्चे जी आप मुझसे टू टू थ्री बच्चे मिलना, डेफिनेटली हम कैलकुलेशन करना सिखाएंगे, क्योंकि ये तो यार कैलकुलेशन हम तो केमिस्ट्री सिखा रहे हैं ना बच्चे जी, बट नाइन टेंथ में कैलकुलेशन सिखाया था कैसे डिवाइड करते हैं। अब देखो हंड्रेड बाई बच्चे जी यहाँ पे क्या दिया हुआ है, एटी बाई ट्वेंटी एट, तो कैसे करेंगे डिवीजन? आपने पढ़ा होगा कि ट्वेंटी एट है बच्चे जी, एटी है, तो कैसे डिवाइड करोगे बच्चे बताओ? ट्वेंटी एट से कितने टाइम्स जाएगा बच्चे जी? तो फोर टाइम्स तो जा नहीं सकता है, थ्री टाइम जा सकता है बच्चे जी, ठीक है ना। अगर थ्री टाइम्स होगा थ्री से भी नहीं जाएगा बच्चे जी, ठीक है ना, ये टू टाइम्स जाएगा बच्चे जी। तो क्या हो जाएगा बच्चे, सिक्सटीन एंड फाइव, इधर आएगा बच्चे जी टू, और इधर आएगा, इधर होगा बच्चे जी टू, सॉरी यहाँ हो गया फोर और टू, ट्वेंटी फोर। देख लो अब क्या करो बच्चे जी, एक यहाँ पे डेसिमल दोगे, ठीक है, तो यहाँ पे जीरो आएगा। अब देख लो बच्चे जी कितने टाइम जा रहे हैं बच्चे जी, ठीक है, तो अब आपको ट्राई करनी पड़ेगी ना पहले। देखो टू फोर्टी है,
सर एट जाएगा मोस्टली।
हाँ तो वही तो अब ऐ, और कोई मेथड नहीं बचे जी, और ये आपने बचपन में सीखा है और यही करना है, कोई शॉर्टकट कोई कोई इसका टेक्निक नहीं है कि आप कर लोगे आसानी से, यही करनी पड़ेगी आप, और जितना ही ज्यादा आप कैलकुलेशन करोगे उतना ही आपकी स्पीड होगा जो है, ठीक है ना। अब यहाँ पे बच्चे टू फोर्टी है तो बहुत ज्यादा नंबर है, तो आपको पीछे से ट्राई करनी है, स्टार्टिंग से नहीं करनी है। नाइन देखना है, एट देखना है, ठीक है ना, सेवन देखना है, इसमें से कोई मैच करेगा। सिमिलरली आप क्या करना, ट्वेंटी बाई थर्टी को करना बच्चे जी, ट्वेंटी बाई थर्टी, ट्वेंटी में थर्टी से डिवाइड करना, ठीक है, यस। और बच्चे जी अब यहाँ पे देखो ट्वेंटी तो छोटा है इसे बच्चे जी, तो हम क्या करेंगे, डेसिमल देंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे जीरो आ जाएगा बच्चे जी। अब देख लो बच्चे जी, यहाँ फिर से क्या करोगे, ऊपर से ट्राई करना शुरू करना, nine eight seven five six ऐसा कुछ आएगा बच्चे जी, और इस दोनों को बच्चे यहाँ पे ऐड कर देना, फिर अब हंड्रेड में बच्चे उससे डिवाइड कर, ठीक है ना। तो बच्चे कैलकुलेशन ऐसे ही करते होते हैं। कैलकुलेशन के लिए प्रॉपर बच्चे जी कैलकुलेशन <clears throat> आप मुझे टू टू थ्री ज्वाइन करना, क्योंकि अभी केमिस्ट्री क्लास में अगर कैलकुलेशन सिखाएंगे तो केमिस्ट्री तो नहीं सिखा पाएंगे बच्चे, ठीक है ना। बट इतना ध्यान रखना, Mole Concept टोटल कैलकुलेशन ही है, Mole Concept हंड्रेड परसेंट कैलकुलेशन है, बट ये कैलकुलेशन बच्चे Class 11th का नहीं है, this calculation is not of class eleven. हम वन टू थ्री फोर फाइव से यही काम करते आते हैं, कभी नॉर्मल कैलकुलेशन करते हैं, कभी डेसिमल में करते हैं, यही तो किया ना यार एट नाइन टेन में क्या किया, यही तो किए। बट फिर भी अगर नहीं आता है, मैं रेडी हूँ सिखाने के लिए, but not in chemistry class, ठीक है बच्चे जी। यस बच्चे जी बिल्कुल मैं सिखाऊंगा, आप मुझसे कंटेक्ट करना। टू टू थ्री मेरा मेंटरशिप क्लास होता है, डाउट क्लास होता है, उसमें मैं बिल्कुल सिखाऊंगा बच्चे, ठीक है ना, प्योर सिखाऊंगा बच्चे। चलो तो लिख लो इसको बच्चे जी।
मतलब Mole Concept में कैलकुलेशन प्रैक्टिस करना है आपको प्रॉपर। अभी आप क्लास में कैलकुलेटर यूज कर लेना चाहो तो, ठीक है, बट आफ्टर क्लास बच्चे ये सारे कैलकुलेशन खुद से करना, क्योंकि जेई में आ गए तो वहां पे आपका कैलकुलेटर रहेगा नहीं, आपको खुद करना पड़ेगा। ठीक है बच्चे, चलो नेक्स्ट बच्चे जी इसको लिख लो।
सर हो गया तो।
चलो नेक्स्ट बच्चे विल टॉक अबाउट डेंसिटी, जो प्रीवियस लेक्चर में हमने जस्ट डेंसिटी स्टार्ट किया था, तो हम लोग डेंसिटी की बात करते हैं। तो डेंसिटी बच्चे दो, एक है एब्सोल्यूट डेंसिटी और दूसरा बच्चे जी रिलेटिव डेंसिटी। रिलेटिव डेंसिटी तो एब्सोल्यूट मतलब किसी और से कोई मतलब नहीं है, खुद जो सब्सटेंस है उसी का निकालना है। रिलेटिव मतलब बच्चे जी दूसरे के रेस्पेक्ट में निकालना है, किसी एक का दूसरे के रेस्पेक्ट में दिया निकालना है, ठीक है ना। अब बच्चे इसमें दो टाइप का है, एक हम लोग देखते हैं बच्चे जी स्पेसिफिक ग्रेविटी, स्पेसिफिक ग्रेविटी, और बच्चे इसमें होता है बच्चे दूसरा होता है बच्चे जी वो है वेपर डेंसिटी, वेपर डेंसिटी। तो रिलेटिव डेंसिटी में दो है बच्चे जी, स्पेसिफिक डेंसिटी है, स्पेसिफिक ग्रेविटी है एंड वेपर डेंसिटी है। और एब्सोल्यूट डेंसिटी बच्चे जी आइदर सॉलिड, लिक्विड, गैस, उसको किसी का हो सकता है बच्चे, ठीक है ना। तो ये कितनी टाइप की डेंसिटी होती है, आपको कहीं स्पेसिफिक ग्रेविटी लिखा हुआ मिल जाएगा, आपको कहीं वेपर डेंसिटी लिखा हुआ मिल जाएगा, या सिंपल कहीं डेंसिटी, एब्सोल्यूट वर्ड नहीं आता है, सिंपल डेंसिटी। अगर सिंपली डेंसिटी कहा जाए तो that is the absolute density, तो इसको लिखो राइट। तो एब्सोल्यूट डेंसिटी मतलब सिंपल अगर वर्ड बोला जाए डेंसिटी मतलब एब्सोल्यूट डेंसिटी, ठीक है ना। और इन सब के लिए बच्चे स्पेसिफिक नाम देना पड़ता है कि स्पेसिफिक ग्रेविटी हो या वेपर डेंसिटी हो, ऐसे वर्ड यूज करना हो तभी समझ आएगा। तो ये दोनों का दोनों बच्चे रिलेटिव डेंसिटी है और ये बच्चे स्पेसिफिक होते हैं।
डन बच्चे, हो गया।
Yes.
Yes sir.
चलो बच्चे, वेरी गुड। तो हम लोग अब बात करते हैं अलग-अलग डेंसिटी की। तो सिंपली अगर हम डेंसिटी बात करेंगे उसका मतलब क्या है, एब्सोल्यूट डेंसिटी बात करेंगे। तो अब बच्चे क्या हो सकता है, सॉलिड और लिक्विड हो, अगर सॉलिड हो या लिक्विड हो बच्चे जी, तो उसके लिए जो डेंसिटी जो हम लोग बताते हैं बच्चे जी, तो क्या होगा डेंसिटी। डेंसिटी का जनरल फॉर्मूला क्या है, डेंसिटी इज, डेंसिटी को हम लोग स्मॉल डी या capital, Yes small D या कैपिटल डी जो आपको अच्छा लगे उससे रिप्रेजेंट करो।
Mass upon volume sir.
It will be equal to mass upon volume, mass upon volume, ठीक है ना। तो सॉलिड और लिक्विड होगा अगर, तो ध्यान रखना है यहाँ पे यूनिट इंपॉर्टेंट है। अगर सॉलिड और लिक्विड हो बच्चे जी, तो टेल मी यूनिट क्या होगा बच्चे जी, बोलो, सिखाया होगा प्रीवियस लेक्चर में आपको। ए बच्चे, Yes,
Sir, gram by milliliter.
Gram
this should be gram और this should be M L, this should be M L, ठीक है ना। एंड अगर बच्चे गैस हो, अगर गैस हो कोई सब्सटेंस, तो उसमें बच्चे जी जो डेंसिटी की जो वैल्यू होता है बच्चे जी,
लीटर.
यस डेंसिटी जो होता है बच्चे जी, स्मॉल डी बोलो या कैपिटल डी बोलो, कोई स्टैंडर्ड नोटेशन है नहीं, दोनों से कुछ भी ले सकते हो। तो ये बच्चे हो जाएगा सेम मास बाय वॉल्यूम। और बच्चे यहाँ पे जो यूनिट लोगे बच्चे जी, वो थोड़ा सा, अ, सिर्फ वॉल्यूम के यूनिट में डिफरेंस होता है बच्चे जी। तो ऊपर तो बच्चे ग्राम ही लोगे और दिस शुड बी बच्चे जी लीटर, लीटर, लीटर हो जाए बेटा तो बोल देना डन।
Done.
ओके बच्चे, चलो देखो नेक्स्ट बच्चे विल टॉक अबाउट एक, एक गैस इक्वेशन है जो आप आगे आने वाले चैप्टर में पढ़ोगे, बट उसका यूज Mole Concept में बहुत है। उसको बोलते हैं ideal gas equation. Ideal gas equation ये आगे पढ़ोगे आप, बट अभी ये काम का है बच्चे जी बहुत।
वो है बच्चे जी PV equal to nRT, PV equal to nRT, where P क्या बच्चे जी बोलो, P क्या है?
Pressure sir.
Pressure of gas.
Pressure of gas, very good. Unit क्या होगा? यूनिट इन एटीएम, एटीएम बच्चे जी, क्योंकि प्रेशर का यूनिट बहुत सारा होता है। देखो प्रेशर का यूनिट पास्कल होता है, प्रेशर का यूनिट एटीएम होता है, प्रेशर का यूनिट बार होता है, प्रेशर का यूनिट एमएमएचजी होता है, प्रेशर का यूनिट टॉर होता है। तो there are lots of unit of pressure, but यहाँ पे जो हम लोग यूज करेंगे इस फॉर्मूला में स्पेसिफिक वो होगा बच्चे एटीएम होगा बच्चे, ठीक है ना। एंड वी क्या बच्चे जी?
Volume.
यस, वॉल्यूम है। In volume in what is unit? Litre. Yes, volume in litre, volume in litre. And what is N? N क्या है? Mole of, no not atoms, it is mole, mole बचे जी, यस।
Number of atoms. But N को तो हम ऐसे एटम्स में लेते हैं ना।
नहीं, बिल्कुल नहीं देते हैं बच्चे जी। एन, एन जो है मोल का शॉर्ट फॉर्म है। ये जो कैपिटल एन है ना, ए एवोगाड्रो नंबर होता है। देखो, ए, this is the Avogadro number, A Avogadro number होता है, but small n is representation of moles, small n is representation of mole, ठीक है बच्चे, स्टैंडर्ड रिप्रेजेंटेशन है, ध्यान रखो। और टी, टी क्या बच्चे जी?
Temperature.
Yes, temperature. What is the unit बच्चे? डिग्री सेल्सियस है, केल्विन?
Kelvin.
केल्विन बच्चे, यस। नाउ बच्चे आर क्या है?
Gas constant.
Gas constant, very good बच्चे जी, it is gas constant. And what will unit, sorry what is the value इसकी? तो इसकी वैल्यू वैल्यू होता है 0.0821 और यूनिट इज, देखो ना इसको डिवाइड कर दो तो ए हो गया एटीएम, ए हो गया लीटर, ए हो गया मोल, ए हो गया केल्विन। तो litre, ATM, mole, kelvin, mole kelvin, ठीक है ना। तो लिख लो बच्चे जी, कुछ नहीं दिखे इसमें से तो जरूर पूछ लेना, बता दूंगा क्या है बच्चे जी, ठीक है ना। जो आर है, जो है मैं आर को और अच्छे से लिख देता हूँ बच्चे यहाँ पे, क्योंकि बहुत छोटा लिखा हूँ। तो इसकी जो यूनिट है 0.0821, अ, लीटर एटीएम डिवाइड बाय बच्चे जी मोल, और बच्चे क्या है बच्चे केल्विन, के लिख सकते हो शॉर्ट फॉर्म।
तो आगे अगले चैप्टर में बहुत डिटेल से सब पढ़ोगे, पूरा चैप्टर ही कम गैस इक्वेशन ही चलेगा। यहाँ जस्ट इन्फॉर्मेशन है, इसकी जरूरत है, इसलिए हमने पढ़ लिया। चलिए, तो कोई भी फॉर्मूला पढ़ने से पहले क्या मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, उसमें जो टर्म्स है वो क्या है, उसके यूनिट्स क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ये अगर फॉर्मूला आपको याद भी है ना, बट इसके एक एक टर्म्स नहीं पता है तो यूजलेस है फॉर्मूला बच्चे जी। हाँ बच्चे प्रीत अभी क्लियर हो बच्चे जी? प्रीत बच्चे, it is capital N is definitely number of atoms, number of molecule, but it is a small n, और small n is number of moles. ठीक है बच्चे जी? प्रीत बच्चे अभी क्लियर हो गया? ठीक है बच्चे जी, चलो डन बच्चे,
Sir, done.
ओके चलो। अब यहाँ से बच्चे जी हम लोग moles को क्या लिख सकते हैं? What is mole? What is mole? क्या लिख सकते हैं? Weight upon molar mass, molar mass. और मोलर मास को जनरली हम बच्चे कैपिटल एम से दिखा रहे हैं, या मोलिकुलर वेट भी ऐसे लिखते हैं लोग, ऐसे भी लिख सकते हैं, मतलब आइडेंटिफाई करने आना चाहिए क्या है, ठीक है ना। तो लिख सकते हैं N is weight upon molecular weight, मतलब मोलर वेट, ध्यान रखना, वेट अपॉन मोलर वेट, ठीक है ना, या मोलर मास ऐसे लिख सकते हैं। मोलिकुलर वर्ड नहीं यूज करेंगे, नहीं तो जीएमएम यूज करेंगे। ग्राम मोलिकुलर वेट लिखना पड़ेगा, या मोलर वेट बोल सकते हो, ठीक है ना, मोलर मास बोल सकते हो। तो यहाँ से क्या आ गया जी, बोलो, पुट करो, PV is equal to N R T, N की जगह क्या लिखेंगे, और ये जो मोलिकुलर वेट है ना, मोलर वेट को आप एम से सिंपली एम दिखा दो, सिंपली एम लिख दो, तो क्या हो जाएगा चलिए, this will be equal to moles will be equal to weight upon, बोलो वेट अपॉन एम। एम क्या बच्चे जी, मोलर मास है, इसको ध्यान रखना। तो पीवी इक्वल टू एन है, एन की जगह पे क्या लिखोगे, weight upon capital M R T, capital M R T. अब देखो जी, एन को ले जाओ इधर, एम को, तो पी एम और weight upon volume into R T. अब बताओ वेट बाय वॉल्यूम को क्या बोलते हो, वेट बाय वॉल्यूम को क्या बोलते हो, बोलो,
Density.
यही तो डेंसिटी बोलते हो ना यार, weight by volume is Yes, absolute density.
Absolute density.
And the important point is what is the unit of density? Weight का यूनिट बताओ क्या होगा? ग्राम। वेट का unit gram. What is the density of volume?
Gram.
ML या लीटर? बोलो यहाँ पे एमएल या लीटर?
Litre.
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 That's why बच्चे जी, दैट्स वाई बच्चे जब आपको एब्सोल्यूट दिखाया बच्चे जी तो क्या बताया? सॉलिड और लिक्विड के लिए मैं बोला इसको एमएल में लेना है, बट गैस के लिए देखो बताया बच्चे लीटर में लेना है। गैस के लिए आपको लीटर में लेना है, एमएल में नहीं ले सकते हो आप, ठीक है। तो क्या है बच्चे यहाँ पे? PM is equal to, PM is equal to small D capital D, आपको जो लगे वो लिख सकते हो, डी आर टी। तो लोग जो है इसको टेक्निक से याद रखते हैं। पीएम इज डर्टी, ऐसा वर्ड यूज नहीं करना है, बट अपने दिमाग में रखना है याद करने के लिए। पीएम इज डर्टी, इंडिया का नहीं बचे जी, हम किसी और कंट्री का बोल सकते हैं, चाइना का बोल सकते हैं, अभी हम चाइना से हमारी दुश्मनी है, पाकिस्तान का बोल सकते हैं, बट इंडिया का नहीं बोल सकते हैं, ठीक है बच्चे जी। तो चाइना के लिए यूज कर रहे हैं हम लोग वर्ड पीएम इज डर्टी, ठीक है बच्चे। तो ये थोड़ा लॉन्ग टर्म में चला जाता है दिमाग में कि ऐसा इक्वेशन होता है डेंसिटी के फॉर्म में, ठीक है ना। तो यहाँ बच्चे जी मान लो <clears throat> अगर मैं बोलूं और क्या लिख सकते हैं, डेंसिटी इज बोलो पीएम बाई आर टी, ठीक है। मान लो अगर प्रेशर कांस्टेंट है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो क्या बोल सकते हो? प्रेशर कांस्टेंट है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो क्या बोल सकते हो? तो at constant temperature and pressure density is directly proportional to बोलो एम मॉलिक्यूलर वेट, मोलर वेट, बोल सकते हो कि नहीं बच्चे जी बोलो? तो इसको लिख लो, ये आपने लिख लिया था, राइट डाउन दिस। फिर इसके बाद जैसे मैं आपसे पूछूँगा अभी कि बताना है किसका डेंसिटी ज्यादा होगा, कंपेयर करना है, ऐसे डायरेक्ट, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देते हैं तो आपको पता होना चाहिए। जैसे वो लिख लो।
सर आप बेसिक क्वेश्चंस करवा सकते हैं इसके एप्लीकेशन के?
बिल्कुल बिल्कुल भाई ना,
Sir next slide करना।
यस नेक्स्ट स्लाइड कर देना। चलो अब इसमें जो बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, डेंसिटी निकालने के लिए नहीं पूछे जाएँगे। डेंसिटी निकालने के लिए बच्चे जी आप जब गैसियस स्टेट पढ़ोगे वहाँ पे फिर से कंसेप्ट रिपीट होने वाला है, तो वहाँ पे आपको डेंसिटी निकालने के लिए पूछा जाता है। यहाँ पे कैसे क्वेश्चन पूछते हैं Mole Concept में, अगर पूछेगा तो वैल्यू पुट कर दो ना, सबका तो आपको पता ही है, देखो everything you know that here. Density अगर पूछ दे तो आर की वैल्यू पता है, वॉल्यूम मोल सब पता हो तो कैलकुलेट कर सकते हो, बट यहाँ पे नहीं पूछ जाते। यहाँ पे क्या पूछा जाएगा, जैसे बोलेगा क्वेश्चन ऐसे पूछेगा, temperature and pressure is constant, ये कांस्टेंट लिया गया है, टेम्परेचर एंड प्रेशर कांस्टेंट है, तो लिखना है write the order of density, density का ऑर्डर लिखना है। ए में है बच्चे जी SO3 गैस, बी में है बच्चे जी CO2 गैस, डी में है बच्चे जी SO2 गैस और ए बी सी है बच्चे जी, और डी है बच्चे जी हीलियम गैस, हीलियम गैस। तो आपसे ऑर्डर पूछ सकता है बच्चे जी, या ये पूछ सकता है बच्चे जी बताओ किसके पास हायर डेंसिटी है। चलो कंपेयर करो, ऑर्डर लिखो बच्चे जी, इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर जो भी आप लिखना चाहते हो। डेंसिटी का order, order of density, order of density, order of density लिखना है, चाहे इंक्रीजिंग हो या डिक्रीजिंग हो, आप देख लो किसका हायर होगा किसका लोअर होगा। इसमें कुछ भी कैलकुलेशन नहीं है, विदाउट कैलकुलेशन क्वेश्चन। ये Mole Concept में ऐसा रेयर क्वेश्चन है जो विदाउट कैलकुलेशन, नहीं तो कैलकुलेशन तो चाहिए ही चाहिए।
सर मेरे को क्वेश्चन समझ नहीं आया, मतलब पूछ रहे क्या?
बच्चे दिया हुआ है टेम्परेचर एंड प्रेशर कांस्टेंट है, ठीक है ना, T and P is constant, मतलब चेंज नहीं हो रहा है, फिक्स टेम्परेचर हो गया, जो भी कुछ, कुछ हो गया बच्चे। तो बताना है बच्चे कि किसका डेंसिटी ज्यादा होगा, विच हैज हायर डेंसिटी, ये क्वेश्चन है बच्चे,
ओके सर।
किसके पास डेंसिटी ज्यादा है।
ओके बच्चे, गौरी बच्चे जी, वेरी गुड गौरी, यस, और बिल्कुल सही आंसर है तुम्हारा बच्चे Gauri, very nice. Yes Gauri, अब ऑर्डर लिख दो, बट तुमने सही चीज देखा है बच्चे जी। इशिता बच्चे जी,
सर असेंडिंग ऑर्डर में।
हाँ कुछ भी जो आपको लगे, नहीं अब लिखना जरूर कि असेंडिंग डिसेंडिंग क्या लिख रहे हो लिख देना जरूर। इशिता बच्चे जी थोड़ा सा मिस्टेक है, आपने लॉजिक सही लगाया, थोड़ा सा एक बार और चेक करो इशिता। भाई क्या देखना है, देखो पता नहीं तुम क्या कर रहे हो, इसमें कुछ करना नहीं है, मतलब इ-, इसमें कुछ भी नहीं करना है, तो क्यों दिए हो, कुछ करना ही नहीं है तो बताओ बच्चे, जब टेम्परेचर और प्रेशर कांस्टेंट हो तो डेंसिटी किसके प्रोपोर्शनल है बच्चे जी बोलो? मोलर मास के। जिसका मोलर मास डायरेक्ट प्रोपोर्शनल का क्या मतलब होता है कि जिसका मोलर मास ज्यादा होगा उसका डेंसिटी ज्यादा होगा। तो आपको यहाँ पे पूछ तो रहा है डेंसिटी, बट क्या देखना था यार, मोलर मास देखना था, मोलर मास देखना था। सबका मोलर मास निकाल लो। SO3 का मोलर मास कितना होता है जी? 32 प्लस 3 into 16, that is 80, 80 ग्राम।
एटी।
CO2 का बच्चे जी, CO2 का बच्चे यू नो दैट 12 प्लस 32, 44 ग्राम। SO2 का क्या होता है जी? यस, 32 प्लस 2 इंटू 16, दैट इज 64 ग्राम। हीलियम का बच्चे जी 4 ग्राम। बताओ। और ये आज थोड़ा सिखाया हूँ यार, आज से 3-4 लेक्चर पहले सिखाया हूँ मॉलिक्यूलर वेट निकालना यार, ग्राम मॉलिक्यूलर वेट निकालना, मॉलिक्यूलर वेट निकालना बच्चे, ठीक है। यही तो देखकर बोलना था आप। यस बच्चे, ठीक बच्चे, मिहिर बच्चे, यस बच्चे, ठीक है, ठीक है गौरी बच्चे जी। तो क्या करना था बच्चे आपको, जिसका मॉलिक्यूलर वेट ज्यादा होगा, देखो ना क्लियर बोल रहा है ना यहाँ पे, जिसका मॉलिक्यूलर वेट ज्यादा होगा उसका क्या होगा बच्चे जी, डेंसिटी ज्यादा होगा, यही तो ये बोल रहा है। तो which is higher molecular weight बच्चे जी, SO3 के पास। तो आंसर क्या हो जाएगा ऑर्डर बच्चे जी, अगर ऑर्डर की बात करोगे तो सबसे ज्यादा बच्चे जी ऑर्डर ऑफ डेंसिटी क्या हो जाएगा, सबसे ज्यादा होगा किसका बच्चे जी, ए का, फिर बचे जी सी का, फिर बचे बी का, फिर बचे जी डी का। डी सबसे कम हो जाएगा बिकॉज दो मॉलिक्यूलर मास का ऑर्डर होगा वही होगा बच्चे डेंसिटी का बच्चे, वही होगा डेंसिटी।
क्लियर बच्चे जी, लिख लो। तो ये आप मोलिकुलर मास लिख लो, ये तो यार बचपन में सीखे हो सोल्व करना मोलिकुलर मास। फिर बच्चे उसके बाद नेक्स्ट ऑर्डर लिख लो बच्चे जी इसका। ये हो गया बच्चे जी, हम लोग आगे बढ़े, ये हो जाए।
यस।
अगर नहीं समझ में आया तो अभी बोलना है कि नहीं समझ में आ रहा है। देखो मेरे लिए हो सकता है कि सिंपल लग रहा हो, आसान लग रहा हो, बट आपका, आपके दिमाग में क्या लग रहा है बच्चे मुझे नहीं पता है, ठीक है ना। तो अपने अंदर की बात जरूर रखना है, ठीक है, क्योंकि देखो मैं तो आपके माइंड में नहीं जा सकता हूँ ना कि आपको क्या चल रहा है। यस, जब ऑफलाइन क्लास होता है तो आपका चेहरा देखता है ना, तो आपकी फेस वैल्यू से पता चलता है कि हाँ क्या है, आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अभी मुझे कुछ नहीं पता चल रहा है, ठीक है ना। मैं यही मान के चल रहा हूँ, जैसे ही बच्चा कोई बोल रहा है यस सर आगे बढ़ो, तो मैं समझ में आ गया कि सबको आ रहा है, बट ऐसा नहीं होता है, सच्चाई नहीं है। एक बच्चा यस बोल रहा है, what about other thirty forty student, वो क्या बोल रहा है बच्चे? तो आपको बोलना पड़ेगा, अगर आपको नहीं आता है तो आपको बोलना पड़ेगा कि सर नहीं आ रहा है बच्चे, ठीक है ना। और इट इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी, क्योंकि मैं आपका नहीं देख रहा हूँ ना फेस यार, मैं, मैं क्या कैसे जानूंगा कि आपको यार समझ में आ रहा है कि नहीं। तो आपको बोलना है। देखो आपने पैसा पे किया है ना यार, आप समझ रहे हो कितनी मेहनत से आपके पेरेंट्स अर्न करके दे रहे हैं, ठीक है। अगर मेहनत से नहीं दे रहे हैं देन यू कैन एंजॉय बच्चे जी। अगर कहीं से ब्लैक मनी आ रहा है या ऐसे ही पैसा आ रहा है तो आप इंजॉय कर सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है पैसा कितना वेस्ट करोगे, और लोग करते हैं बच्चे जी, ठीक है ना, बिल्कुल करते हैं, ठीक है। बट अगर बच्चे वो मेहनत की कमाई है तो आप ऐसे बर्बाद नहीं कर सकते हो, ठीक है ना, ऐसे कहीं भी लूट नहीं बर्बाद कर सकते हो। तो अगर आपने पैसा मेहनत की कमाई हुई पैसा अगर आप पे किए हो IITians Hub में, और you are not asking, you are not interacting, तो कहीं ना कहीं उतना यूटिलाइज नहीं कर पा रहे हो जितना करना चाहिए, ठीक है ना। और जो बच्चा पूछ रहा है, जैसे गौरी बच्चे रिप्लाई कर रहे बच्चे जी, मिहिर बच्चा है, ठीक है, पांच छह बच्चे हैं, इशिता बच्चे जी, यस, तो पांच छह बच्चे हैं जो इंटरेक्ट कर रहे हैं टीचर के साथ, तो वो पूरा वसूली कर रहे हैं पैसे की, ठीक है ना, हंड्रेड परसेंट उनका वसूली हो रहा है। और बिल्कुल मैं बोलूंगा हर किसी को हंड्रेड परसेंट वसूली करना चाहिए, ठीक है ना। और ऐसा नहीं कि मैं यार ऐसा टीचर हूँ कि आपको डांट रहा हूँ, अरे तुमने क्यों क्वेश्चन पूछ दिया, मुंह बंद कर लो, नहीं बोलना है, ऐसा तो नहीं बोल रहा हूँ ना यार, ठीक है। तो बच्चे जब नाइन टेंथ में पढ़ते हो और इलेवन ट्वेल्व में पढ़ते हो ना, तो सबसे पहले रिजल्ट लाने के लिए ना आपको पढ़ने का स्टाइल चेंज करना है, और सबसे पहले क्लास अटेंड करने का स्टाइल चेंज करना है, सबसे फर्स्ट यही है। जब कॉलेज में जाओगे ना तो फिर से वही नाइन टेंथ वाली सिस्टम है। नाइन टेंथ में engineering कॉलेज में और मेडिकल कॉलेज में कोई डिफरेंस नहीं है। कॉलेज में जाओगे ना तो आप प्रोफेसर से क्वेश्चन नहीं पूछोगे। जैसे मान लो कॉलेज में आप जा रहे हो और अपने आप को स्मार्ट दिखा रहे हो, प्रोफेसर से ऐसे क्वेश्चन पूछ दिया कि प्रोफेसर को नहीं आ रहा। हो सकता है इंटरनेट की दुनिया आप कुछ भी सर्च कर सकते हो और सर्च करके आपने प्रोफेसर से कोई क्वेश्चन पूछ दिया, प्रोफेसर को नहीं आया, तो क्या होगा? प्रोफेसर को उसमें बुरा लगेगा, आपको फेल करा देगा क्लास में, ठीक है। मान लो चार साल आपको बैक लगा रहा है, पास ही नहीं करने देगा। तो कॉलेज में क्या करते हैं, ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछते जो प्रोफेसर को नहीं आए, ऐसे पूछते हैं जो प्रोफेसर को आए, ऐसे पूछते हैं, उसको बोलते हैं चापलूसी करना। और लोग पूछते हैं प्रॉपर कि सर ये जो आपने लिखा है क्या लिखा है सर, ठीक है, ऐसे पूछते हैं लोग क्वेश्चन जो है, ठीक है, मतलब प्रोफेसर के नजर में आते हैं कि हाँ ये भी क्लास में कोई बैठा हुआ है। मतलब ऐसा क्वेश्चन जो इरिटेटिंग भी ना हो, टीचर को लगे, मतलब प्रोफेसर को लगे कि क्या है बच्चा सिंसियर है क्लास में। यही काम होता है नाइन टेंथ। तो ये तो यार आप बचपन से करते आ रहे हो ये काम, और कॉलेज में जाके यही काम करना है। बट वन इलेवन एंड ट्वेल्व में बच्चे जी ना, अगर ऐसे आपने पढ़ाई कर लिया ना नाइन टेंथ वाला, तो आपका जाना मुश्किल हो जाएगा कॉलेज में, पहुंच ही नहीं पाओगे आप, ठीक है। इसमें तो आपको यार माइंड लगाना है, दिमाग लगाना है, और आपको ऐसे क्वेश्चन पूछना है कि टीचर से नहीं आए, ठीक है ना, टीचर से नहीं आए तो यहाँ मैं डांटूंगा नहीं। अगर मान लो मैं कोई क्वेश्चन पूछ दिया आपको, मुझे नहीं आया, तो ऐसा नहीं कि मैं आपको डांटूंगा कि नहीं आया, ठीक है, तो बोलूंगा बेटा मैं नेक्स्ट क्लास में सोल्व कर दूंगा, डेफिनेटली बोलूंगा मैं, बट डांटूंगा नहीं आपको, ठीक है। और वहां पे कॉलेज में आपको फेल करा दी जाएगी। स्कूल में बच्चे जी डांटा जाता है कि क्या फालतू का क्वेश्चन पूछ रहे हो, ठीक है, ऐसे होता है बच्चे जी। तो सबसे पहले आप अपने पढ़ने का स्टाइल चेंज करो, ठीक है, इंटरेक्ट करो टीचर से, नहीं समझ में आ रहा है तो बोलो कि नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है। और दूसरी चीज यार, आप तो पे कर रहे हो ना यार, आपका राइट है, ठीक है, आप फ्री में आ, नहीं पढ़ रहे हो ना यार, पे करके पढ़ रहे हो। फ्री भी होता है तब चलो यार फ्री में पढ़ा रहे हैं, क्या पूछूं मैं जो है, ठीक है ना, बट ऐसा नहीं है, ठीक है। तो इंटरेक्ट करो बेटा। चलो तो ये हो गया बच्चे जी, यहाँ तक समझ में आ गया?
Yes sir.
चलो बच्चे very good. Next will talk about relative density बच्चे जी। तो बच्चे देखो बेसिक क्वेश्चन ऐसे ही होते हैं, इसमें कैलकुलेशन करने के लिए नहीं पूछा जाएगा। जब अगला चैप्टर पढ़ोगे, जब नेक्स्ट चैप्टर हम लोग पढ़ेंगे स्टेट्स ऑफ मैटर, उसमें बच्चे जी आपसे पूछा जाएगा बच्चे जी कि कैलकुलेट द डेंसिटी, प्रॉपर बच्चे फार्मूला पुट करके डेंसिटी पूछा जाएगा। अगर आपसे डेंसिटी पूछ भी दे बच्चे जी, तो बच्चे फार्मूला मैं लिखा दिया हूँ, बोलो डेंसिटी का फार्मूला क्या है, प्रेशर, मोलर मास, आर और टी, ये सब पुट करो, कैलकुलेट करो बच्चे जी, इसमें कर सकते हो। नहीं पूछे जाते इसलिए मैं इसमें क्वेश्चंस नहीं करा रहा हूँ डेंसिटी कैलकुलेट करने का, बट मान लो कहीं क्वेश्चंस हो तो एक कैलकुलेशन ही तो है यार, पुट करो और कैलकुलेट करो, ठीक है। नाउ बच्चे जी हम लोग बात करेंगे स्पेसिफिक ग्रेविटी के बारे में। स्पेसिफिक ग्रेविटी, तो अगर बच्चे हम लोग बात करें स्पेसिफिक ग्रेविटी, तो बोलो बच्चे स्पेसिफिक ग्रेविटी है क्या, व्हाट इज बच्चे स्पेसिफिक ग्रेविटी बोलो। तो जनरली बच्चे जी ये सॉलिड और लिक्विड के लिए बच्चे जी, सॉलिड और लिक्विड के लिए बच्चे निकाली जाती है, सॉलिड के लिए एंड बच्चे जी लिक्विड के लिए। सॉलिड और लिक्विड बच्चे जी उसके लिए स्पेसिफिक ग्रेविटी डिफाइन होता है। It is a relative density, तो हम लोग बोलते हैं इसमें बच्चे जी it is density of any substance.
density of substance, ये सब्सटेंस कुछ भी हो सकता है, कोई भी सॉलिड और लिक्विड हो सकता है, डिवाइड बाय बच्चे जी density of water, density of water at 0 degree Celsius, 0 degree Celsius, density of water at 0 degree Celsius. इसको और थोड़ा मॉडिफाई करो, क्या लिखोगे बच्चे जी? This will be equal to, मान लो कि सब्सटेंस की डेंसिटी डी है, ठीक है, और क्या होगा बच्चे जी, ग्राम पर एमएल होता है ना डेंसिटी का यूनिट होता है कि नहीं, ग्राम पर एमएल।
हाँ सर, अगर वॉल्यूम सेम होगा तो फिर sir it will be mass of the substance upon mass of water at zero degree.
हाँ Yes yes, सुनो बच्चे जी, वेरी गुड। तो ग्राम पर एमएल और सॉलिड और है ना, तो सॉलिड का वॉल्यूम अलग होगा, तो सेम नहीं हो सकता। यहाँ पे गैस में वॉल्यूम सेम होता है, यहाँ पे हम लोग वॉल्यूम सेम नहीं कर सकते। तो it is gram by ML, ठीक है ना, density. And density of water क्या होता है जी, जीरो डिग्री पे बताओ, what is density of water? 1 gram पर 1 ग्राम पर एमएल।
Sir one.
अब यहाँ से कुछ दिख रहा है आपको, यहाँ से कुछ दिख रहा है, कुछ कैंसिल आउट हो रहा है क्या?
ग्राम पर
यस, ग्राम पर एमएल कैंसिल आउट हो गया, यानी क्या दिखा आपको, देखो ग्राम पर एमएल कैंसिल आउट हो गया, सिंपली क्या बच गया है, डी। तो what is specific gravity? Density of substance without what?
Unit.
Unit, without unit जो है, तो लिख लो स्पेसिफिक ग्रेविटी, पहले इसको लिख लो, उसके बाद लास्ट में स्टेटमेंट लिखना बच्चे जी कि specific gravity
sir subject of reference तो चेंज हो सकता है ना चीज़ों में?
सब्जेक्ट ऑफ रेफरेंस चेंज हो सकता है चीजों, मतलब क्या बोलना चाह रहे हो आप, थोड़ा और एलोबरेट करो इसको।
रिलेटिव डेंसिटी को जब हम लिखते हैं तो हम लिखते हैं डेंसिटी एक सब्सटेंस का और सब्जेक्ट ऑफ रेफरेंस, मतलब वैसा।
ओके, हाँ, दैट, हाँ, या, डेफिनेटली, मैं समझ गया अभी। तो बिल्कुल उसको आप चेंज कर सकते हो, बिल्कुल चेंज, किसी की भी डेंसिटी किसी के रेस्पेक्ट में लिख सकते हो, ठीक है ना। बट यहाँ पे एक स्टैंडर्ड वर्ड दे दिया मैंने, क्या दे दिया, specific gravity. In that case बच्चे जी you can't change the reference, reference is density of water at 0 degree. This is the specific name ना, it's the part of relative density. या in general what is relative density? Density of any substance divide by density of any reference. Got it? In general बच्चे हम बात करेंगे तो रेफरेंस बच्चे, सब्जेक्ट ऑफ रेफरेंस कुछ भी हो सकता है बच्चे जी, ठीक है ना।
Yes sir.
बट स्पेसिफिक ग्रेविटी के लिए कुछ भी नहीं हो सकता है। स्पेसिफिक ग्रेविटी के लिए बच्चे जी density of substance divide by density of water at 0 degree Celsius. और इसको लिखो, अभी समझ में आया बच्चे जी? यस, ठीक है बच्चे जी, यहाँ राइट डाउन बच्चे जी डी।
Yes sir.
अब लास्ट में इसको कॉपी करने के बाद लिखना कि specific gravity is the density of substance without unit. तो अगर स्पेसिफिक ग्रेविटी दिया हुआ है, इनडायरेक्टली आप समझना कि वो डेंसिटी ही दिया हुआ है। Got it?
Yes sir.
चलो गुड। नेक्स्ट बच्चे जी, तो हम एक स्टेटमेंट जरूर लिखना बच्चे जी, specific gravity is the density of substance without unit, without unit. Now बच्चे जी, जैसे मैं बोलूं बच्चे जी कैल्शियम कार्बोनेट है, कैल्शियम कार्बोनेट है बच्चे जी, सॉलिड कैल्शियम कार्बोनेट है। इसकी बच्चे जी स्पेसिफिक ग्रेविटी दिया हुआ है, मान लो 1.5, तो हम लोग क्या समझेंगे, what is meaning of this, what is given, specific gravity is given, S G short form में।
Ten.
तो हम लोग
Density will be 1.5 gram per mole, uh, ml.
वेरी गुड बच्चे, वेरी नाइस। तो specific gravity is the unitless, we know that the definition कि specific gravity is the density of substance without unit. तो अगर आपको डेंसिटी लिखना हो, density of calcium carbonate is बोलो 1.5, 1.5 ग्राम पर एमएल, ग्राम पर एमएल, 1.5 ग्राम पर एमएल।
ग्राम पर मिलीलीटर।
तो लिख लो इसको बच्चे, थोड़ा याद रहेगा आपको कि स्पेसिफिक ग्रेविटी दिया हुआ मतलब density of that substance is given, specific gravity is given, it mean that density of that substance is given.
Excuse me sir.
हाँ बच्चे बोलो ना।
सर लेकिन हम इसमें यूनिट्स क्यों लिख रहे हैं ग्राम पर मिलीलीटर अगर वो यूनिटलेस है तो?
क्योंकि बच्चे स्पेसिफिक ग्रेविटी है वो, नीचे मैं स्पेसिफिक ग्रेविटी नहीं लिखा, मैं डेंसिटी लिखा। डेंसिटी तो बच्चे, डेंसिटी तो यूनिट के साथ आएगा ना यार, मतलब जब हम क्वेश्चंस, हम जब क्वेश्चंस करेंगे तो क्या होगा, क्वेश्चंस करेंगे तो हम स्पेसिफिक ग्रेविटी लिख के आएगा, बट एज ए मुझे डेंसिटी चाहिए, तो जो स्पेसिफिक ग्रेविटी दिया होगा उसको आपको डेंसिटी ही समझना है।
Okay sir. Yes sir.
तो डेंसिटी की तो अपनी यूनिट है ना यार, ग्राम पर एमएल, ठीक है ना। एक क्वेश्चंस में डेंसिटी नहीं दिया होगा, स्पेसिफिक ग्रेविटी दिया हुआ है, बट हमने समझ गया कि ये जो ग्रेविटी है इट्स हिडन है बच्चे जी, रियल तो ये डेंसिटी ही दिया है।
Yes sir.
गॉट इट ना? यस। हाँ बच्चे, हाँ बच्चे, रक्षित बच्चे जी, अरे तुम फोड़ रहे हो बच्चे जी, रक्षित ने बोला है बच्चे जी कि सर आपने मेरा नाम नहीं लिया।
Yes sir.
बच्चे रक्षित तुम फोड़ रहे हो, तुम्हारा परफॉर्मेंस अच्छा है, ठीक है ना। Not only this class, starting class से तुम्हारा परफॉर्मेंस अच्छा जा रहा है बच्चे जी रक्षित। मतलब पांच छह बच्चे हैं जो पूरा पैसा वसूली कर रहे हैं बच्चे जी, प्रॉपर पैसा वसूली कर रहे हैं, ठीक है ना। एक मेरा स्टूडेंट था, अभी नहीं, 2018 में, आई वाज इन पेस नेरुल सेंटर, तो वो बच्चा यार पूरे 11th क्लास में नहीं पढ़ा, कुछ भी नहीं पढ़ा, डीपीएस नेरुल से था वो, ठीक है। लास्ट में, लास्ट में उसने, उसके दिमाग में आया कि यार हमने तो यार फोर फाइव लाख फी पे किया है, ठीक है, 4 लाख के आसपास फी था उस समय, तो यार इतना पैसा पे किया है, और मैं पढ़ा कुछ भी नहीं। तो बोलता है, मैं उसको बहुत समझाया, तो बोलता है कि सर आज से मैं वसूली करूंगा पैसे की, ठीक है। क्लास ट्वेल्व से उसने पैसे का वसूली करना शुरू हो गया। कैसे किया बच्चा जी? प्रॉपर लाइब्रेरी में बैठा रहता था, कोई भी टीचर अगर डाउट क्लास में अवेलेबल है तो उनको परेशान करते रहता था, सर बता दो थोड़ा ये क्या होगा, ठीक है। पूरा, अब देखो लाइब्रेरी जनरली खाली था, वो पूरा एसी उसी चलाकर बोलता था कि सर हर तरह से पैसा वसूली करेंगे, लाइब्रेरी का एसी चलाकर, लाइब्रेरी का बुक्स यूज करके, टीचर अगर डाउट क्लास में बैठे हैं तो उनको परेशान करके, क्लास में टीचर को परेशान करके, ठीक है। जो बच्चा कभी होमवर्क करता नहीं था, ठीक है, कभी पढ़ता नहीं था, एवरेज स्टूडेंट था, ठीक है, फिर भी बच्चा वो इलेवन ट्वेल्व क्लास में बहुत मेहनत किया। इसलिए नहीं कि उसको पढ़ने का शौक था, बोला कि नहीं यार हमने इतना पैसा खर्च हमारे फादर ने किया यहाँ पे, वो तो वसूल जरूर करेंगे, चाहे iit में हो या ना हो। बट उसकी रैंक यार टू या थ्री थाउजेंड के बीच में कुछ आया था jeeadvance में, सोचो वन ईयर्स में पढ़ के उतनी अच्छी रैंक आई। तो उसने बहुत मेहनत किया, एक एक मॉड्यूल, एक एक क्वेश्चन सब सोल्व किया वो बच्चे, ठीक है ना। तो आप एनी आओ, आपके अंदर बच्चे पैसा वसूली करने के लिए, या आपको हो सकता है कि स्टडी से इतना प्यार हो कि पढ़ना आपको अच्छा लग रहा हो, ठीक है ना, क्योंकि हर किसी का अलग अलग चीज है, ठीक है ना, हर माइंड, हर किसी का माइंड एक जैसा नहीं होता है। तो कुछ भी अपने अंदर लाओ और आप देख लो आपके अंदर क्या है, उसको जगाओ बच्चे जी, ठीक है। चलिए तो बच्चे समझ में आ गया स्पेसिफिक ग्रेविटी वर्ड तो समझ में आ गया। रक्षित तुम्हारा परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है और डेफिनेटली अब अच्छा करने वाले हो, ठीक है ना यार। और भी किसी का नाम नहीं लिया हूँ तो, तो दे आर डूइंग गुड। जो भी टीचर से इंटरेक्ट कर रहा है they are doing very well बच्चे जी, क्योंकि जस्ट आपका अभी स्टार्टिंग चल रहा है, ऐसा ही बच्चे आपको लास्ट तक रखना है, ठीक है ना। जब टीचर से इंटरेक्ट करते हो ना तो आपके अंदर होता है कि नहीं मुझे सोल्व करके दिखाना है। इतना ही नहीं, जब क्लास में आओगे तो आपके अंदर होगा कि नहीं पढ़ के जाना है, तभी तो आप सोल्व कर पाओगे क्लास में, ठीक है ना। टीचर से इंटरेक्ट नहीं करते हो ना तो क्या होता है, पता ही नहीं क्लास में क्या टीचर कराए, ऐसे ही सोकर जग गए, क्लास में आ गए, फिर ऐसे ही नोटबुक बंद कर दिए, फिर अगले क्लास में देखे, मतलब कोई फर्क नहीं पड़ता आप, ठीक है। अब बताओ जब आपको कोई फर्क नहीं पड़ता है तो मुझे कैसे फर्क पड़ेगा यार, मुझे तो थोड़ा भी फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो पहले आपको फर्क पड़ाना होगा। जैसे अभी रक्षित बच्चे जी ये बोला कि सर मेरा ना नाम बोलो, ठीक है, यस, तो बच्चे रक्षित बोला मैं मेरा नाम लो, ठीक है। तो बिल्कुल देखो अगर इसका परफॉर्मेंस नहीं अच्छा आएगा तो मुझे पता चलेगा अच्छा रक्षित जो है अभी अच्छा कर रहा था, अभी डाउन जा रहा है। उस समय मुझे फर्क पड़ेगा कि अच्छा बच्चा डाउन कैसे जा रहा है, तो बिल्कुल मैं एक बार सोचूंगा कि डाउन क्यों जा रहा है, मैं उससे बात करूंगा तुम डाउन क्यों जा रहे हो। बट आपने कभी इंटरेक्ट किया ही नहीं मुझसे, अब बताओ कैसे बच्चे जी, बताओ कैसे मैं आपके बारे में सोच पाऊंगा। मुझे आप मतलब चालीस बच्चे हैं क्लास में, अब मुझे इंटरेक्शन ही नहीं बची किसी से, अगर मान लो, तो मुझे तो पता ही नहीं चलेगा ना कि आप डाउन जा रहे हो कि अप जा रहे हो।
इसलिए बच्चे इंटरेक्शन बहुत जरूरी है।
Sir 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 Rakshit keeps telling me Jalina Jalina <laughs> ऐसे कैसे सर?
हाँ बच्चे बोलो ना, बोलो ऐसा क्यों बच्चे जी?
सर आप रक्षित को बोला, आपने सिर्फ उसका नाम लिया।
ओके, इसलिए जो है, अच्छा अच्छा ओके, नहीं रक्षित नहीं बचे जी, जितने ही बच्चे हैं they are all are doing well, ठीक है ना। मैं सबके लिए बोल रहा हूँ क्योंकि अब सबका नाम नहीं लिया बच्चे, फिर भी they are all are doing very well, ठीक है ना। जो भी इंटरेक्ट कर रहा है, आप देख रहे हो ना, देखो ऑलरेडी जो है जो बोल रहे हैं उसको दिखाता है कि कौन बोल रहा है बच्चे जी स्क्रीन पे, तो आप देख रहे हो कि हाँ कौन इंटरेक्ट कर रहा है, not only chemistry class, in other class also, ठीक है ना। तो जलने की बात नहीं है इसमें, <laughs> ठीक है। आप मतलब बी ऑनेस्ट और इंटरेक्ट करो, मैं यही बोल रहा हूँ, ऑनेस्ट रहो और इंटरेक्ट करो। बिल्कुल आपका जेई में और NEET में बहुत अच्छा रिजल्ट आने वाला है। और जहां भी हेल्प की जरूरत होगा, देखो आपका रिजल्ट आएगा उससे मेरे ऑर्गेनाइजेशन का, मेरे इंस्टीट्यूट का क्या होगा, नेम होगा, उस पर और बच्चे आएंगे तो हम लोग भी ग्रो करते जाएंगे। आपका रिजल्ट नहीं आएगा, आप बोलोगे यार ये कोचिंग वाले बहुत गंदा पढ़ाते हैं, बहुत बेकार पढ़ाते हैं, तो क्या होगा, हमारी कोचिंग का नाम डाउन होगा और हम लोग, आप तो बर्बाद हो गए ही, आपके साथ साथ हम लोग भी बर्बाद होंगे जो है, क्योंकि बच्चे नहीं आएंगे ना, रिजल्ट नहीं आएगा तो बच्चे नहीं आएंगे, तो हमारा भी, क्योंकि हम यही काम कर रहे हैं, हमारा काम ही है पढ़ाना बच्चे, तो दोनों बच्चे कनेक्टेड है एक दूसरे से। आपका रिजल्ट आएगा, आपका लाइफ बेटर होगा, मेरा लाइफ बेटर होगा, आपका रिजल्ट खराब होगा, मेरा भी लाइफ खराब होगा, ठीक है ना। तो दोनों हम लोग रिलेटेड हो जाए। चलो, तो जलने की बात नहीं है रक्षित, पढ़ते रहो बच्चे जी, ठीक है। चलो, कोई जल नहीं रहा है आपसे ना बच्चे जी। हम लोग बात करेंगे स्पेसिफिक ग्रेविटी हो गया बच्चे जी। Next will talk about the vapour density. Vapour density, vapour density बच्चे देखो, this is also, this is also relative density. Vapour density is also relative density, but यहाँ पे वर्ड लगा दिया वेपर ना, तो स्पेसिफिक हो गया कि यहाँ जो रेफरेंस है बच्चे जी ये सेम होगा, चेंज नहीं कर सकते हो। तो वेपर डेंसिटी क्या होगा बच्चे जी? तो बच्चे ये ध्यान रखना, ये सिर्फ और सिर्फ गैस के लिए डिफाइन होता है। तो डेंसिटी ऑफ गैस, कोई भी गैस ले सकते हो, divide by density of hydrogen gas, density of hydrogen gas H2। तो density of any gas divide by density of H2, that will be the vapour density. Simple सा डेफिनेशन। डेंसिटी ऑफ, शॉर्ट फॉर्म अगर लिखोगे ऐसे, शॉर्ट फॉर्म अगर लिखोगे जी, तो vapour density is density of gas divide by बोलो डेंसिटी ऑफ हाइड्रोजन।
हाइड्रोजन।
तो ये, ये डेफिनेशन पता होना चाहिए बस, सिंपल। तो इसको लिख लो। अब इसमें और थोड़ा मॉडिफाई करते हैं,
सर इसमें टेम्परेचर क्या होएगा?
कुछ भी हो सकता है, दैट शुड बी सेम। दोनों का ना, देखो दो यूनिट यूज कर रहे हो ना, तो temperature and pressure should be same, temperature and pressure should be same, ठीक है ना।
Okay sir.
क्योंकि एक तो क्या लोगे ना, कंटेनर लोगे ना यार, तो कंटेनर में अगर आप ले रहे हो तो वहां पे टेम्परेचर और प्रेशर क्या रहेगा, सेम आपको फील आएगा बच्चे जी, ठीक है ना।
ओके ओके, ठीक है ठीक है ठीक है बच्चे, रक्षित बच्चे।
Excuse me sir.
हाँ बच्चे बोलो ना।
Sir specific gravity में जैसे टेम्परेचर था H two at zero degree Celsius, तो इसमें अ, जो टेम्परेचर होगा वो S T P N T P कैसे होगा?
नहीं है, नहीं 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 नहीं, any temperature, any temperature and any pressure, because दोनों को सेम टेम्परेचर प्रेशर पर लेना है। अगर हम एस टी पी बात कर रहे हैं तो गैस भी एस टी पी पे एन टी पी पे रहेगा। अगर हम ए, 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 किसी हम हंड्रेड डिग्री बात कर रहे हैं तो गैस भी हंड्रेड डिग्री रहेगा, मतलब same temperature and pressure, there is no specific fix temperature pressure नहीं बचे, ठीक है ना, कोई फिक्स नहीं है, आप चाहो नहीं है, there is no specific temperature and pressure, ठीक है ना, यस, ठीक है ना बच्चे जी, चलो वेरी गुड बच्चे।
यस सर, मतलब कोई स्पेसिफिक। Yes sir.
इतना इतना श्योर है बच्चे जी कि हाइड्रोजन के लिए भी और किसके लिए बच्चे जी, गैस के लिए भी temperature and pressure should be बोलो सेम कांस्टेंट, ध्यान रखना, अगर कांस्टेंट नहीं है यू कांट अप्लाई दिस, ठीक है ना, नहीं, नहीं यूज करना, आगे जो हम लोग यूज करने वाले हैं।
Constant. Yes sir. Okay sir.
ये हो गया बच्चे जी, डन बच्चे, लिख लिया आपने, चलो आगे बढ़ते हैं, इसको थोड़ा और मॉडिफाई करते हैं।
Yes.
सर वेपर डेंसिटी का यूनिट नहीं होगा ना?
हाँ बच्चे बोलो ना। वेपर डेंसिटी का यूनिट, रिलेटिव डेंसिटी का यूनिट नहीं होगा, रिलेटिव डेंसिटी का वैसे कोई यूनिट नहीं होगा, because it is the ratio of two density, तो रेशियो बच्चे क्या हो जाएगा, यूनिट कैंसिल आउट हो जाएगा बच्चे।
ओके।
वेरी नाइस बच्चे, देखो देखो बच्चे कैसे इंटरेक्ट कर रहे हैं, ऐसे इंटरेक्शन चाहिए बच्चे जी, तभी आप फोड़ोगे बच्चे जी। यस, नेक्स्ट बच्चे अगर हम लोग बात करें, विल टॉक अबाउट, जैसे हमारे पास एक क्वेश्चन था, पीएम इज डर्टी, देख रहे हो यहां से क्या आ गया, density is PM by RT, आया बच्चे जी। एंड डेंसिटी किसके प्रोपोर्शनल हो गया बोलो बच्चे जी, अगर हमने टेम्परेचर एंड प्रेशर कांस्टेंट कर दिया तो देख रहे हो मोलर मास का हो गया कि नहीं, तो at constant temperature and pressure density किसके प्रोपोर्शनल बच्चे जी, मोलर मास के बच्चे जी। तो हम क्या बोलेंगे बच्चे जी, यहाँ पे जो वेपर डेंसिटी है वो क्या लिखेंगे हम लोग, vapour density will be equal to molar mass of gas divide by molar mass of hydrogen. ध्यान रखना, ए अप्लाई करने के लिए ए फॉर्मूला को देखो, ए तो आप कभी भी अप्लाई कर लेना, कुछ भी होगा तो एक चल सकता है एनी कंडीशन में बच्चे जी, बट यहाँ पे जब अप्लाई करना ना, जब मास के टर्म में लिखना, तो यहाँ पे क्या वर्ड इंपॉर्टेंट है बोलो, टेम्परेचर एंड प्रेशर, एक कांस्टेंट नहीं होगा तो ये आप नहीं लिख सकते हो। तो at constant temperature and pressure हम लोग बोल सकते हैं molar mass of gas by molar mass of hydrogen, और you know that molar mass of hydrogen कितना होता है बोलो बच्चे जी, एच टू गैस कितना होता है, टू होता है बच्चे जी, होता है कि नहीं बच्चे। ये आपको फॉर्मूला मिल गया जो आपको याद करना है।
ठीक है, ये आपको याद करना। Vapour density is molar mass of gas divide by two. लिखो, कॉपी कर लो इसको। डन बच्चे, लिखो,
Yes.
No sir, can you wait?
हम्म, लिखो, टेक योर टाइम, जब हो जाए तो वो।
Excuse me sir.
हाँ बच्चे बोलो।
सर क्या हम स्पेसिफिक ग्रेविटी में भी molar mass of substance by molar mass of water ऐसे कर सकते हैं?
बिल्कुल नहीं कर सकते हैं, बिकॉज हमने एक कौन सा इक्वेशन यूज किया, PM equal to DRT, it is ideal gas equation, it is applicable for gaseous substance only. जबकि स्पेसिफिक ग्रेविटी किसके लिए यूज हो रहा है बच्चे जी? ओके, यहाँ जब वेपर डेंसिटी लिखे हो ना, तो यहाँ पे एक वर्ड मेंशन कर लो, जिससे क्या होगा, आपका एक कंफ्यूजन ही खत्म हो जाएगा। इट इज यूज फॉर, बोलो, गैस, ओनली फॉर गैस। और एक किसके लिए बच्चे जी देखो, solid and specific gravity is for solid और liquid, there is no such ideal gas equation, क्योंकि गैस के लिए ना यार, तो इसके लिए कोई इक्वेशन नहीं है तो इसके लिए आप मोलर मास के फॉर्म में आप नहीं लिख सकते। गॉट इट?
Yes sir.
ठीक है, तो बच्चे it is vapour density is given for only gas, that's why बच्चे वी कैन राइट जो है हमारे पास आइडियल गैस इक्वेशन है, वहाँ से हमने इसको कोरिलेट कर दिया बच्चे। Very good question, very nice. Yes, देखो आपका इंटरेक्शन लेवल बच्चे बहुत ज्यादा हाई हो गया अभी जो है, ठीक है ना, बट ये सारे बच्चे का हुआ कि नहीं ये पता नहीं यार, ठीक है, बट ऐसे इंटरेक्शन चाहिए ईच एंड एवरी स्टूडेंट से बच्चे। डन बच्चे,
Yes sir.
चलो नाउ बच्चे जी, तो हो गया वेपर डेंसिटी के बारे में यार। तो कभी क्या रहेगा बच्चे जी, वेपर डेंसिटी दिया रहे तो इनडायरेक्टली क्या दिया रहेगा बच्चे जी, वो उस बोल सकते हो कि नहीं, molar mass of gas is 2 times into vapour density, बोल सकते हो क्या? यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, M will be equal to 2 into vapour density. तो इट मीन्स कहीं अगर आपको वेपर डेंसिटी दिया हुआ है तो इनडायरेक्टली ये समझना है कि क्या दिया हुआ है बच्चे जी, उस मॉलिक मोलर मास दिया हुआ है, ठीक है ना।
मोलर
बस इसका वेपर डेंसिटी का यूज इतना ही समझने के लिए कि वेपर डेंसिटी मेंशन है, इट मीन समझ जाना बच्चे जी उसका मोलर मास दिया हुआ है, ठीक है बच्चे जी, क्लियर? क्लियर बच्चे जी, ओके।
यस।
तो बच्चे अब हम लोग देखते हैं बच्चे जी कि परसेंटेज कंपोजिशन, परसेंटेज कंपोजिशन क्या मतलब है जी परसेंटेज कंपोजिशन का, ठीक है ना। तो पुट द नेक्स्ट हेडिंग बच्चे जी, परसेंटेज कंपोजिशन।
परसेंटेज कंपोजिशन। तो बच्चे परसेंटेज टर्म कैसे निकालते हो, क्या मेथड होता है परसेंटेज निकालने का? जैसे आपको मान लो आप टेंथ क्लास जस्ट पास करके आए हो, तो टेंथ का परसेंटेज कैसे निकाला है, कैसे निकाला है परसेंटेज बताओ बच्चे। आपको कुछ आया होगा 90%, 95%, 99% या 88%, तो कैसे आया बच्चे परसेंटेज बोलो, फॉर्मूला बताओ कोई, anyone tell me the formula.
All marks upon total marks into hundred. मतलब हम लोग ने जितना
ऑल marks गड़बड़ हो गया।
Sum of
Yes
sum of all marks upon total
Marks obtained upon total marks into 100.
yes वेरी गुड। तो ऑल मार्क्स मतलब तो गड़बड़ हो जाएगा ना यार, ऑल मार्क्स मतलब ऑल भी हो जाएगा, तो ऑल और टोटल थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो रहा है। तो हम क्या बोलेंगे जी, मार्क्स ऑब्टेन्ड या total marks obtained divide by total marks, बोल सकते हैं ना यार, total marks obtained divide by total marks या marks obtained divide by total marks, got it. तो हमने क्या किया, मतलब कुछ टर्म लिया बच्चे जी, डिवाइड बाय टोटल कर रहे हो कि नहीं, इनटू हंड्रेड तो परसेंटेज आएगा बच्चे। तो अब बच्चे हमने वो तो मार्क्स की बात कर रहे हैं, जब हमने यहाँ पे केमिकल सब्सटेंस की बात करेंगे तो दो टर्म बच्चे हम लोग परसेंटेज कंपोजिशन बोलते हैं, आइदर बाय moles या बाय वेट। तो अगर हम लोग ए पार्ट करेंगे बच्चे जी बाय वेट, अगर परसेंटेज बाय वेट करेंगे तो क्या मतलब होगा इसका, what is meaning of percentage by weight? तो हम बोलेंगे जी weight of specific substance, weight of substance divide by, बोलो जिसका परसेंटेज निकालना चाहते हो, weight of that substance, weight of atom, weight of molecule divide by बोलो टोटल, बोल सकते हो क्या, total weight, weight of substance, weight of atom, weight of molecule divide by total weight, जितना भी वेट है सैंपल का सारे वेट लो लोगे इनटू बोलो 100। गॉट इट, गॉट इट बच्चे जी, कैसे निकालते हैं परसेंटेज?
Yes, sir.
यही है, आप बचपन से सीखते हैं, कुछ नया नहीं पढ़ा रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं दिया आपको, अगर मैंने दिया आपको, हमारे पास बच्चे जी H2 है मान लो 3 ग्राम, O2 है मान लो 5 ग्राम, एंड बच्चे जी नाइट्रोजन है एज्यूम करो बच्चे जी 2 ग्राम। ये बच्चे सैंपल में रखा हुआ है, कंटेनर में रखा हुआ है बच्चे ऐसे, ठीक है ना। मैं पूछूं आपसे, tell me percentage of, percentage by weight, percentage by weight of hydrogen बोलो कितना होगा? First A, percentage by weight of hydrogen कितना होगा? B, percentage by weight of oxygen कितना होगा? And C, percentage by weight of nitrogen कितना होगा? रिप्लाई करो, परसेंटेज बाय वेट।
Thirty percent by weight hydrogen.
हाँ नहीं अरे बोलो मत, क्योंकि और बच्चे होंगे ना जो सोल्व कर रहे होंगे, तो आंसर बोलना सही नहीं है। मे भी आपका गलत हो, बट आप रिप्लाई करो, टाइप करो, जो सियाराम कुमार विदाउट होस्ट है, क्योंकि और लोगों को मौका दो बच्चे जी, ठीक है ना, क्योंकि चार पांच बच्चे हैं आपके क्लास में जो काफी एक्टिव है। वेरी गुड बच्चे Aman, very nice, very nice बच्चे अमन, गुड। मतलब देखो बहुत सिंपल कैलकुलेशन रखा हूं मैं ऐसे। हाँ बच्चे जी, कैरोल बच्चे आपने एस आर सी एच पे भेज दिया बच्चे जी, तो आपका सिर्फ बी दिख रहा है, बट आपका आंसर सही दिखा मुझे, ठीक है। सी भी तुम्हारा सही आ रहा है बच्चे जी, ठीक है, बिल्कुल सही बच्चे कैरोल।
सर किसमें भेजना है?
और सियाराम कुमार जो विदाउट होस्ट है उस पर भेजना है बच्चे जी।
ओके।
यस बच्चे अमन बच्चे बिल्कुल सही बच्चे जी, श्रेया बच्चे जी बिल्कुल सही है, ध्रुव बच्चे वेरी नाइस बच्चे, ध्रुव बिल्कुल सही है, आ, सही आंसर बच्चे जी। विशाल बच्चे जी वेरी नाइस, उमेर बच्चे जी वेरी गुड, प्रीसा बच्चे अरे वाह, एवरीवन बच्चे जी फोर्थ बच्चे। इशिता तुम्हारा आंसर नहीं आया बच्चे जी, Ishita you are solving,
Yes sir, solving.
okay. Mihir बच्चे वेरी गुड, बिल्कुल सही आंसर आया बच्चे जी। हाँ बच्चे गौरी
Sir doing.
आप Okay okay very nice बच्चे। देखो मैं बहुत सिंपल कैलकुलेशन रखा हूँ, टफ नहीं दिया हूँ मैं कैलकुलेशन, ठीक है, ऐसे डेटा को एडजस्ट किया हूँ कि जो आसानी से आप कर सकते हैं। डन बच्चे, चलो तो बहुत लोगों का रिप्लाई आ गया बच्चे। गौरी और इशिता आप देख लो, फटाफट रिप्लाई करो, हो सकता है कि आप कुछ मिस्टेक कर रहे हो, क्योंकि इतना टाइम तो नहीं लगना चाहिए, तो देख लो बच्चे अगर आप मिस्टेक हो रहा है तो कोई देखो मिस्टेक करना बुरी बात नहीं है बच्चे जी। देख लो यहाँ बच्चे percentage by weight of O2 निकालना है, तो व्हाट द फॉर्मूला यार परसेंटेज बाय वेट का, weight of substance divide by total weight into 100। पहले टोटल वेट तो निकाल लो, टोटल वेट कितना होगा बच्चे बोलो, टोटल वेट कितना होगा, ध्यान रखना है यहाँ पे कोई मोलिकुलर मास ऐसी कोई बात नहीं कर रहा है बच्चे, टोटल वेट चाहिए बच्चे जी। तो बच्चे three gram, three gram plus five gram plus two gram कितना हो गया, टेन ग्राम यार।
Ten gram.
मतलब टोटल वेट मतलब जो भी सब्सटेंस प्रेजेंट है बच्चे जी सबके टोटल मास को ऐड कर दो, ठीक है ना। यस बच्चे प्रीसा बच्चे ठीक है, देखते हैं आपने क्या किया प्रीसा। तो टेन ग्राम नाउ बच्चे जी percentage of weight of hydrogen, तो क्या होगा बच्चे जी, weight of hydrogen that is three gram divide by ten, क्या हो गया, weight of hydrogen divide by total weight into बोलो हंड्रेड। यही करते हो ना यार, weight of
Hundred.
हाँ sir.
hydrogen divide by total, uh, weight in hundred. बोलो क्या आएगा ये? थर्टी परसेंट। बोलो आएगा कि नहीं? थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट। यहाँ देखो जी, यहाँ क्या आएगा जी? Five divide by ten into hundred. बोलो क्या आएगा ये?
फिफ्टी।
फिफ्टी परसेंट। देख रहे हो, कोई कैलकुलेशन है क्या बच्चा जी? नहीं है कैलकुलेशन यहाँ पे। ये क्या आएगा बच्चा जी? Two divide by hundred in sorry divide by ten into hundred, that is twenty percent. देख लो बच्चे बच्चे, हाँ बच्चे, यस। गौरी और इशिता बच्चे समझ में आया अभी?
हाँ सर।
ओके ओके, हाँ बच्चे प्लीज सर, वेरी गुड बच्चे, प्लीज सर, वेरी नाइस, वेरी गुड बच्चे, बिल्कुल सही आंसर है आप लोगों का। तो नेक्स्ट बच्चे जी, इशिता आपको समझ में आया? चलिए, सो अगर हम लोग बात करें यहाँ पे, हाँ नेक्स्ट विल टॉक अबाउट बच्चे जी, अगर हम लोग आए बात करें तो क्या होगा बच्चे जी, देखिए नेक्स्ट, मान लो हमारे पास ऐसा है बच्चे, दिया जाए बच्चे जी सी फोर एच टेन ओ ऐसे दिया जाए बच्चे, ठीक है ना।
यस सर।
आपको क्या दिया बच्चे, अब अलग वेट नहीं दिया, सब्सटेंस का वेट नहीं दिया, बस ये मॉलिक्यूलर फॉर्मूला दे दिया आपसे, और यहाँ से पूछेगा बच्चे जी कि find the percentage weight of carbon, B percentage weight of hydrogen, C बच्चे जी परसेंटेज वेट ऑफ ऑक्सीजन। यहाँ पे आपको कैलकुलेशन करना पड़ सकता है क्योंकि मैं डेटा सेट नहीं किया। तो कैसे निकालो बच्चे जी? वेट इज नॉट गिवन। किसी मॉलिक्यूल के अंदर, किसी मॉलिक्यूल के अंदर कोई एटम कितना परसेंट है उसको निकालने के लिए क्या टेक्निक है, कैसे निकालोगे? फॉर्मूला तो यही है बच्चे जी, वेट ऑफ क्या होगा बच्चे, क्या होगा फॉर्मूला यहाँ पे? Weight of carbon divide by बोलो टोटल वेट। अब किसका टोटल वेट है यार, क्या बाहर से कोई आएगा क्या? नहीं आएगा ना यार। तो बच्चे इसी मॉलिक्यूल का वेट, इसी मॉलिक्यूल का वेट बचे तो वेट ऑफ सी फोर एच टेन और ओ। तो कौन सा वेट लोगे बच्चे जी? विच वेट? वेट तो दिया नहीं है इसका बच्चे जी, तो कौन सा वेट लोगे? मॉलिक्यूलर वेट लोगे, मॉलिक्यूलर वेट लोगे। तो क्या होगा बच्चे जी बताओ, कितने कार्बन इसमें? हाउ मेनी कार्बन यार, हाउ मेनी कार्बन बच्चे बोलो?
Four.
फोर कार्बन। तो फोर कार्बन इनटू बोलो एटॉमिक वेट, जीएमएम या कुछ भी ले लो बच्चे जी, जीएमएम ऑफ कार्बन या ग्राम एटॉमिक वेट, जीएम ऑफ कार्बन डिवाइड बाय बोलो जीएमएम ऑफ व्हाट, सी फोर एच टेन ओ। बोलो बच्चे जी कितना, इंटू हंड्रेड, इंटू हंड्रेड करना जरूरी है, हर जगह बच्चे हंड्रेड करना जरूरी है। तो टेल मी बच्चे कार्बन का ग्राम एटॉमिक वेट कितना होता है?
Twelve.
Twelve.
Four into twelve into hundred divide by, अब बच्चे जीएमएम ऑफ मॉलिक्यूल निकाल लो। जब कभी बच्चे जी किसी एटम का परसेंटेज पूछे बच्चे जी किसी मॉलिक्यूल के अंदर, तो वहां पे बच्चे क्या यूज करोगे? ग्राम मॉलिक्यूलर मास यूज करोगे या मोलर मास यूज करोगे, बोथ आर सेम थिंग। तो बच्चे क्या होगा जी, four into twelve plus ten into one plus sixteen, बोलो कितना आ रहा है बच्चे जी? Forty eight
Seven.
Plus ten plus sixteen, कितना आ गया बच्चे जी? बोलो सेवेंटी फोर आ रहा है क्या? क्या बच्चे सेवेंटी फोर आ रहा है?
Yes sir. Yes.
तो डिवाइड बाई सेवेंटी फोर, यहाँ पे क्या करोगे? डिवाइड बाई सेवेंटी फोर करो। अब देख लो जो भी आंसर आएगा उसको कैलकुलेट करके यहाँ क्या करोगे? परसेंटेज वेट ऑफ फायर।
सर मैंने आंसर सर मैंने आंसर चैट में लिखा है।
हाँ बोलो ना। ओके वेरी गुड, अरे वाह वेरी गुड बच्चे जी, नहीं आया आपका, आपने कहीं गलत जगह भेज दिया।
मैंने भी सर।
यहाँ पे सिर्फ अमन का आया है बच्चे जी, वेरी गुड अमन। तो देखते हैं हम लोग कि आपका आंसर मैच कर रहा है कि नहीं, ठीक है। तो बच्चे अगर हमने फिर से भेजो, अगर आपने भेजा है तो सियाराम कुमार विदाउट होस्ट है उस पर भेजो बच्चे जी। अगर बच्चे हम लोग यहाँ पे बात करें, बी पार्ट बात, बात करें हम लोग, तो क्या होगा, क्या लिखोगे बच्चे जी? तो टोटल वेट तो पता है ना यार, फॉर्मूला लिखने के बार बार जरूरत है नहीं। तो weight of hydrogen that is ten divide by seventy four into hundred, यही होगा ना यार। परसेंटेज वेट ऑफ ऑक्सीजन क्या होगा बच्चे जी बोलो? वेट ऑफ ऑक्सीजन कितना ऑक्सीजन है बच्चे? ओनली वन ऑक्सीजन ना, और वेट कितना होगा एक ऑक्सीजन का? सिक्सटीन। तो it will be sixteen divide by seventy four into hundred बच्चे। अब इसको सोल्व करना है यार, ठीक है। यस बच्चे जी, हाँ बच्चे इसी तरह आपका आ गया बच्चे जी। यस बच्चे, अब एक क्या किसका आंसर है मुझे पता नहीं चला, समझ नहीं आया आपका आंसर जो है, ठीक है, बट गुड बच्चे जी। चलो तो हाँ बच्चे, रक्षित बच्चे जी वेरी गुड। अब मैं कैलकुलेट करता हूँ सबका यार, तो अगर मैं कैलकुलेट करूंगा बच्चे, मैं कैलकुलेटर इसलिए यूज कर रहा हूँ कि मतलब फास्ट कैलकुलेशन में टाइम वेस्ट ना करूँ बच्चे जी, ठीक है ना। तो बच्चे four into twelve into hundred divide by seventy four, तो दिस विल बी बच्चे sixty four point, this one is sixty four point eight six percent, and the other one is 10 divided by 1000 divided by 74, it is equal to 13.51, 13.51%. And बच्चे जी next is 1600 divide by 74, it is 21.62%। तो इसको देख लो, कॉपी कर लो बच्चे जी, सही आया बच्चे जी। यस बच्चे, प्रीसा बच्चे जी आपका सही है, वेरी गुड बच्चे। रक्षित बच्चे जी ठीक है, तुमने कुछ मिस्टेक कर दिया होगा। अच्छा बीच वाले को हाइड्रोजन वाले को निकाल लिया होगा बच्चे जी, ठीक है। ऑक्सीजन वाले का गलत है बच्चे रक्षित। अमन बच्चे जी बिल्कुल सही आंसर बच्चे, वेरी गुड, चलो गुड बच्चे जी। अच्छा मेरा फोर जो है नाइन की तरह दिख रहा है, तो ठीक है ना यार, देखो आप, आप खुद बोल ही रहे हो सर कि आपका फोर नाइन की तरह दिख रहा है, तो देखो आपको पता है ना फोर है, बस मेरा फोर नाइन की तरह दिखता है, देखो अब हो गया बच्चे जी, ठीक है। देखो मतलब हर किसी का जो होता है ना, देखो जो बोलते हैं तो हर किसी का एक्सेंट क्या होता है अलग होता है। सिमिलरली हर, हर किसी का लिखने का, देखो मैं तो ऐसे भी लिख रहा हूँ, आप डॉक्टर लोग देख लो कैसे लिखते हैं, ठीक है, वो उसका जो है <laughs> दवा के दुकान वाला छोड़ के कोई नहीं पढ़ सकता है उसको, ठीक है। चलो जी,
सर अब डॉक्टर्स के लिए भी राइटिंग टेस्ट होगा।
ऐसा है क्या?
हाँ।
एक कब से यार?
<laughs> न्यूज़ में था।
तो ये हो, हाँ ये होना चाहिए, नहीं तो यार कितने लोगों की जान गई है डॉक्टर को गलत लिखने से। पता है आपको एक मेडिसिन में ना सिर्फ ओ हो गया तो कुछ और मेडिसिन होता है और ए हो गया तो कुछ और मेडिसिन होता है। अब यार वो और डॉक्टर जितना पढ़ा लिखा है, दवा का दुकान थोड़ा उतना पढ़ा लिखा हुआ है, तो दवा का दुकान वाला अपना दिमाग लगा के कुछ भी दे दिया, ठीक है, उसके बाद जो अवेलेबल है और खाया और सुलट गया इंसान जो है, ठीक है। तो ये होता है, इसलिए मैं पहले सुप्रीम कोर्ट का मैं सुना था बच्चे कि आपको डॉक्टर को एडवाइस दिया गया था कि आपको लिखना नहीं है, टाइप करके देना है। इसलिए जब आप बड़े हॉस्पिटल में जाओगे ना तो डॉक्टर लिख के नहीं देता है, वहां पे टाइप करना कंपलसरी है। इससे क्या होगा, कभी मेडिसिन का कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। और ऐसा नहीं कि आपको याद करनी है, आपके सामने मेडिसिन का लिस्ट होता है, आप जैसे ही जैसे पैरासिटामोल कंपोजिशन कोई लिखना होता है, जैसे पी आप डालोगे बहुत सारे मेडिसिन का नाम आ जाएगा, वहां से आपको सीधे करना था, पूरा टाइप नहीं करना होता है। बट जो लिखते हैं ना उसमें एरर होता ही है। तो अभी भी छोटे हॉस्पिटल में जाओगे वो लिखते हैं और ऐसे लिखते हैं कि यार मुझे तो पता नहीं चलता है, ठीक है। तो यस बच्चे जी, यस यस, चलो ठीक है। मेरी राइटिंग अच्छी नहीं है यार, बिल्कुल अच्छी नहीं है, ठीक है। मैं दस साल से कोशिश कर रहा हूँ, मैं दो हज़ार दस से पढ़ा रहा हूँ, तो कोशिश कर रहा हूँ कि यार अच्छा लिखूँ, बट यार अभी तक तो कुछ नहीं कर पाया हूँ। चलो <clears throat> बट थोड़ा मैं बड़ा लिखता हूँ साइज में, लार्जर साइज में लिखता हूँ, इससे क्या होगा कि क्लियरली दिख जाए जो है, ठीक है ना। मैं अगर छोटा छोटा लिखूंगा तो कुछ भी नहीं पता चलेगा। तो जो काफी क्लियर लिखते हैं वो छोटा भी लिखेंगे तो दिक्कत नहीं होता, आप इजीली पढ़ पाओगे। इसलिए देखो हमारी डिमेरिट क्या है मुझे पता है, तो क्या करते हैं आपको अपनी डिमेरिट को खत्म करनी होती है। इसलिए मैं देखो, देखो सी फोर एच टेन वो कितना बड़ा लिखा हूँ, देख रहे हो पूरा जो है इतना स्पेस में, क्योंकि मैं छोटा लिखूंगा तो आपको नहीं दिखेगा। मुझे पता है कि एज ए टीचर मैं जब छोटा लिखूंगा तो आपको कुछ भी नहीं दिखेगा क्या लिखा हुआ है, तो मैं बहुत लार्जर साइज का लिखने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। चलो यस बच्चे डन हो गया बच्चे जी, आगे बढ़े हम लोग।
परसेंटेज बाय वेट समझ में आ गया कैसे करेंगे बच्चे जी? जब भी किसी मॉलिक्यूल को देकर पूछे तो पहले सबसे पहले क्या करना आप, ग्राम मॉलिक्यूलर मास निकालना और जो एटम्स का मास होगा नंबर ऑफ एटम से मल्टीप्लाई करके निकाल लेना बच्चे जी, ठीक है। वेरी गुड बच्चे जी, चलो नेक्स्ट बच्चे will talk about percentage by moles. B है बच्चे जी परसेंटेज बाय मोल, बोलो क्या होगा इसका meaning, what is meaning of this बच्चे, क्या होगा, क्या, क्या लिखोगे फॉर्मूला बच्चे जी परसेंटेज बाय moles का, बोलो, बोल सकते हो यहाँ पे, बोल सकते हो।
Number of moles in the substance divided by total number of moles.
वेरी गुड, ठीक है बच्चे। तो नंबर ऑफ moles बच्चे जी ऑफ सब्सटेंस, ठीक है ना, तो moles ऑफ सब्सटेंस, मैं शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूँ, moles of substance divide by बोलो एन टी, मतलब total moles, N total, N total, moles of substance divide by total moles into बच्चे बोलो इंटू हंड्रेड, इंटू हंड्रेड, यही फॉर्मूला है, ठीक है ना, बहुत सिंपल फॉर्मूला है, कोई टफ है नहीं बच्चे। देखो Mole Concept रियल में अगर मुझसे पूछो ना तो थोड़ा भी टफ नहीं है, बट कैलकुलेशन बहुत है, ठीक है, इसलिए बोल रहा हूं अगर कैलकुलेशन से बचना चाहते हो तो यूज करो कैलकुलेटर, ठीक है, बट कभी कभी बैठकर आप पूरा कैलकुलेशन करो कि ऐसे हो रहा है, ऐसे हो रहा है, मतलब नाइन टेंथ की चीजें, नाइन टेंथ भी नहीं, फाइव सिक्स सेवन या फोर थ्री जो पढ़े हो कैलकुलेशन वो यूज करो, डेसिमल वाला कैलकुलेशन कौन सी क्लास में पढ़े हो वो यूज करो वैसे, ठीक है। नाउ बच्चे जी अगर हम लोग बात करें यहाँ पे एक क्वेश्चन करते हैं इस पे यार, जैसे मान लो दिया हुआ बच्चे जी एच टू एस ओ फोर का मोल दिया हुआ है, moles of H two S O four, एक कंटेनर बच्चे जी एच टू एस ओ फोर है, इसका moles दिया हुआ है बच्चे जी मान लो फाइव, एंड बच्चे जी moles ऑफ वाटर दिया हुआ बच्चे जी यस ट्वेल्व, एंड बच्चे जी moles ऑफ NaCl दिया हुआ बच्चे जी NaCl is given थ्री। तो आपसे पूछ रहा है बच्चे जी परसेंटेज ए बच्चे जी percentage of H two S O four by moles, H two S O four, B बच्चे जी परसेंटेज ऑफ वाटर, सी बच्चे जी परसेंटेज ऑफ NaCl। फटाफट बच्चे रिप्लाई करो, इसका क्या आ रहा है, रिप्लाई कीजिए आप। ठीक है बच्चे, गौरी आपने रिप्लाई कर दिया, वेरी गुड, प्रीवियस क्वेश्चन का वेरी नाइस बच्चे, वेरी गुड, यस बच्चे जी डन बच्चे।
अब देखो कोई भी आदमी यार परफेक्ट नहीं होता है, हर किसी के अंदर कुछ ना कुछ डिमेरिट होगा, हर इंसान के अंदर बच्चे। तो एज ए टीचर जो है मेरे अंदर डिमेरिट तो है बच्चे, अच्छी राइटिंग नहीं लिखने का, और ए आर चेंज करना हमारे लिए पॉसिबल नहीं है, बिकॉज इतने सालों से नहीं हुआ, तो अभी तो अब बुढ़ापे की तरफ जा रहे हैं, तो बुढ़ापे में चेंज करना तो और डिफिकल्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो मैं वेट कर रहा हूँ, मतलब ए आई का जो इतना एडवांस हो जाए कि मैं कुछ भी लिखूँ वो एकदम टाइप किया हुआ वो बोर्ड पे लिख देगा। और आने वाले जब आप लोग डॉक्टर, जब आप लोग इंजीनियर बन जाओगे तब तक ये हो जाएगा जो है, ठीक है ना। अभी भी है कि अगर आप अच्छे से लिखते हो तो उसका टाइप फॉर्मेट में लिख देता है बच्चे जी, बट अच्छे से लिखोगे तो, इतना गंदा लिखने पे वो नहीं कन्वर्ट करता है। बट आने वाले समय में वो धीरे धीरे मॉडिफाई होगा, और कोई अगर गंदा भी लिख रहा है ना तो वहां पे प्रिंट किया हुआ, मतलब जैसे टाइपिंग लेटर होता है वैसे आ जाएगा। मतलब it will take at least ten years तो लगेगा बच्चे जी, ठीक है ना। तब तक मैं और बूढ़ा हो जाऊंगा। तो एज ए टीचर थोड़ा बच्चे है जो, यस बच्चे जी। <laughs> ओके ठीक है बच्चे, चलो गुड। नहीं मैं भी अगर छोटा छोटा लिखूं ना, एकदम छोटा छोटा जैसे पेज पे लिखते हैं तो आपको नहीं समझ में आएगा मेरा क्या है, ठीक है। चलो बच्चे very good. So yes reply आ गया बच्चे, कैरोल का रिप्लाई आ गया, वेरी गुड बच्चे, वेरी नाइस। और ठीक है बच्चे, बिल्कुल सही रिप्लाई रहा बच्चे। प्रीसा जी का आ गया बच्चे जी, अमन का आ गया बच्चे जी, प्रीसा बच्चे वेरी नाइस, सुजीत का आ गया बच्चे जी, वेरी गुड बच्चे, और सबका सही आ रहा है बच्चे जी। ध्रुव का बच्चे बिल्कुल सही आ रहा है बच्चे। अच्छा ध्रुव और दक्ष दोनों जो है अ, भाई भाई है बच्चे जी, एंड दोनों के आंसर बच्चे सही आए बच्चे जी। एंड बच्चे उमेर बच्चे जी वेरी गुड, यस बच्चे very good very nice. Gauri बच्चे जी वेरी गुड। प्रीसा बच्चे जी ए, कुछ मिस्टेक हुआ है सी पार्ट में बच्चे जी, ठीक है ना। हाँ, मिहिर बच्चे जी वेरी गुड, बिल्कुल सही आंसर है बच्चे जी। ओके बच्चे एन टोटल क्या लेना है, ऐड कर देना है बच्चे जी। टोटल क्या होता है, जितने भी कितने सब्सटेंस है बच्चे जी, एच टू एस ओ फोर है, वाटर है और एन ए सी एल है, ऐड कर दो तो एक तरफ फाइव है, ट्वेल्व है, थ्री है, तो क्या हो गया, ट्वेंटी हो गया बच्चे जी, ठीक है ना। यस बच्चे वेरी गुड। चलो रक्षित समझ में आया बच्चे टोटल क्या होगा। चलिए बच्चे तो बिल्कुल सबका सही आंसर आ रहा है, मतलब आप फोड़ रहे हो बच्चे जी, ठीक है। तो बच्चे टोटल सबसे फर्स्ट काम तो यही आपको टोटल निकालना बच्चे जी। तो एन टोटल क्या हो गया, N total is five plus twelve plus three that is twenty. देखो मैं आसानी के लिए थोड़ा सा ऐसा दिया कि आप कैलकुलेट कर सकते हो। अब percentage of H two S O four क्या होगा, फाइव डिवाइड बाई ट्वेंटी इंटू हंड्रेड। देख रहे हो, इससे आसान कैलकुलेशन। ट्वेंटी बचे जी फाइव आ गया, फाइव फाइव क्या हो गया बच्चे जी बोलो, ट्वेंटी फाइव आ गया, ट्वेंटी फाइव परसेंट।
What about H two बच्चे जी, व्हाट अबाउट एच टू ओ, ये क्या होगा बच्चे जी बोलो? यस, तो दिस विल बी बच्चे जी, देखो ना ट्वेल्व है बच्चे जी, तो twelve into hundred divide by total बच्चे जी ट्वेंटी, तो क्या हो गया five, that is sixty percent. What about NaCl?
15.
Three या three divide by twenty that is five हो गया फिफ्टीन परसेंट बच्चे, दिस विल बी फिफ्टीन परसेंट। देख लो बच्चे, कॉपी कर लो। ठीक है बच्चे, रक्षित बच्चे जी वेरी गुड। हाँ बच्चे, अवनीत बच्चे वेरी गुड बच्चे, अवनीत वेरी गुड। ओम बच्चे जी वेरी गुड। श्रेया बच्चे जी गुड। एंड बच्चे जी साक्षी बच्चे जी वेरी गुड बच्चे जी, वेरी नाइस। देखो अभी मतलब मुझे अच्छा लगा अभी कि आपके क्लास के एटलीस्ट बच्चे जी कम से कम दस, मोर देन टेन स्टूडेंट इंटरेक्ट करना शुरू कर दिया है, और इट्स गुड, इट्स वेरी गुड बच्चे जी, ठीक है ना। टेन स्टूडेंट बच्चे जी इंटरेक्ट करना शुरू कर दिया है टीचर के साथ। अगर ऐसा कर दो यार तो आपकी परफॉर्मेंस मतलब आपका रिजल्ट कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है ना। कोई नहीं बोल सकता कि आपका अच्छा रिजल्ट नहीं है, बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। डन बच्चे, हम लोग आगे बढ़े। अब ये हो गया, चलिए तो नेक्स्ट बच्चे जी हम लोग जो करेंगे बच्चे जी, ठीक है, कभी कभी बच्चे जी मॉलिक्यूलर वेट कैसे क्वेश्चन इस पे आते हैं बच्चे जी, देख लो कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस पे। क्वेश्चन ऐसे होंगे बच्चे जी कि मान लो कोई कंपाउंड है, कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड है, कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड है बच्चे जी, ठीक है, उसमें बच्चे जी मान लो कोई ऑक्सीजन एटम है या सल्फर एटम है, ठीक है ना, कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसमें बच्चे जी ओनली वन ऑक्सीजन एटम, ऐसे पूछेगा, only one oxygen atom, only one oxygen atom, ठीक है, only one oxygen atom and percentage by weight of oxygen is, मान लो दे दिया बच्चे जी टेन परसेंट, क्या दे दिया बच्चे जी टेन परसेंट, ठीक है, और पूछेगा आपसे find the, find the, find the molecular mass, molar mass, molar mass या मॉलिक्यूलर मास कुछ भी पूछ सकता है, molar mass of molecule organic compound, organic compound बच्चे, ऑर्गेनिक कंपाउंड। सोल्व करो तो इसको, देखता हूँ क्या आ रहा है बच्चे जी। Percentage by weight of oxygen दिया हुआ है टेन परसेंट, उस कंपाउंड का बच्चे मोलर मास नहीं पता है कितना है, तो थोड़ा निकाल के दिखाओ बच्चे, रिप्लाई करो।
ठीक बच्चे, इशिता बच्चे जी, हाँ इशिता वेरी नाइस बच्चे जी, इसका सोल्व करो बच्चे, इशिता सोल्व करो इशिता। कभी भी अपने आप को इसे जज मत करना कि मैं इंटेलिजेंट स्टूडेंट हूँ या मैं वीक स्टूडेंट हूँ। कोई इंटेलिजेंट और कोई वीक नहीं होता है, ठीक है ना, कोई नहीं होता यार, ये सब हमारा माइंड का गेम होता है, ठीक है ना। तो यस, इतना जरूर होता है कि कोई स्लो लर्नर होता है, कोई फास्ट लर्नर होता है, इतना जरूर होता है यार। बट ऐसा कुछ नहीं होता कि यार मेरा 98% आ गया टेंथ में तो बहुत टैलेंटेड हुआ, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। 98% 99 लाने के बाद भी ना जेई नहीं निकलता है, ऐसा होता है, ठीक है ना। तो इतना श्योर होता है बच्चे जी कि फास्ट और स्लो लर्नर होता है। तो जो स्लो लर्नर होता है उसको थोड़ा ज्यादा टाइम देना होता है समझने के लिए, और जो फास्ट लर्नर होता है उसको कम टाइम देना होता है, ठीक है ना। तो सिर्फ इतना ही डिफरेंस है बच्चे जी। तो यस बच्चे रिप्लाई करो, इसका क्या आ रहा है बच्चे कैलकुलेट करके। मॉलिक्यूलर वेट बच्चे निकालना चाहिए। नहीं बच्चे जी, अ, अमन दो कैसे हो सकता है, कोई एक ही होगा ना अमन, दो आ रहा है क्या?
सर वही मेरे को एक्चुअली डाउट था।
सर वो वन
नहीं सर एक ही आ रहा है बट मेरे को एक डाउट था इसलिए मैंने दोनों वैल्यू लिख दिया।
ओके ठीक है ठीक है, चलो बच्चे अमन देखते हैं हम लोग। वेरी नाइस बच्चे, अमन बच्चे जी,
सर वो वन ओ एटम है क्या?
हाँ one oxygen atom, one oxygen atom, one oxygen atom बच्चे जी, मतलब मॉलिक्यूल के अंदर से,
सर पूरे कंपाउंड का पूरे ऑर्गेनिक कंपाउंड का मॉलिक्यूलर मास देना है।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, मॉलिक्यूलर मास तो पूरे कंपाउंड का ना, मॉलिक्यूलर का मतलब होता है पूरे मॉलिक्यूल का, ठीक है ना। यस, तो वेरी नाइस बच्चे जी, कैरोल का आ गया बच्चे जी, श्रेया जी का आ गया बच्चे, वेरी गुड बच्चे श्रेया। हाँ अमन बच्चे भी फिक्स कर दिया बच्चे, सर एक ही होगा बच्चे जी, ठीक है। और मुझे लग रहा है बिल्कुल सही है क्योंकि चारों का आंसर सेम आया है, मैंने अभी कैलकुलेट किया नहीं बट चारों का आंसर सेम आ रहा है, इसका मतलब मुझे लग रहा है कि वही होगा जो है, ठीक है। ठीक है बच्चे जी, very good. Yes all और रिप्लाई करो बच्चे जी, इशिता बच्चे, गौरी बच्चे, रक्षित बच्चे रिप्लाई करो, अवनीत टेक योर टाइम। और ऐसा नहीं होता कि आप करोगे तो सही होगा, गलत भी होता है बच्चे जी, ठीक है ना, तो ठीक है, इट्स फाइन। तो मैं आज आपको कुछ डीपीटी भेजूंगा, असाइनमेंट जो होंगे उसमें से कर लेना बच्चे जी, ठीक है ना। नेक्स्ट क्लास में कुछ डीपीटी तक कर लेना बच्चे जी, जो भी आपसे हो उसमें, बहुत ज़्यादा तो अभी नहीं होगा बट मैं देखता हूँ कितना कर पाओगे उतना भेजूंगा, ठीक है बच्चे। रक्षित जी बच्चे, इशिता बच्चे, वेरी नाइस। चलो अब हम लोग कैलकुलेट करते हैं इसको क्या होगा, ठीक है।
तो सबसे पहले क्वेश्चंस को देखकर तो डरना होता नहीं है बच्चे जी, ठीक है ना, कि यार क्या हो गया, थोड़ा काम होकर उसको समझना पड़ता है कि अच्छा क्या दे रहा है बच्चे जी। दे रहा है बच्चे जी कि ऑर्गेनिक कंपाउंड है, कोई बच्चे ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसमें एक ही ऑक्सीजन एटम है, एक ही ऑक्सीजन एटम है, तो ठीक है मैं मान लिया बच्चे जी कुछ कार्बन होगा, कुछ भी हो सकता है। ऑर्गेनिक कंपाउंड क्या होता है, कार्बन होता है, हाइड्रोजन होता है, दुनिया की कोई भी एलिमेंट हो उसे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। ए एक्स है, ए वाई है, और भी होगा कुछ जेड होगा, बट इतना श्योर बच्चे जी इसमें ऑक्सीजन एटम कितना है, वन है। इतना श्योर बच्चे जिसमें ऑक्सीजन एटम वन है। इसमें और क्या क्या है कोई मतलब ही नहीं है मुझसे। फास्फोरस भी हो सकता है, सल्फर भी हो सकता है, नाइट्रोजन भी हो सकता है, मुझे इससे कोई मतलब नहीं। इसमें मैं सो ऑन लिख रहा हूँ, कुछ भी हो सकता है बच्चे, मुझे पता नहीं है क्या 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 है, बट इतना श्योर है बच्चे जी कि इसमें सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीजन तो वन है। तो बताओ परसेंटेज कैसे निकालते हैं, परसेंटेज बाई ऑक्सीजन कैसे निकालोगे? परसेंटेज बाई वेट, अगर आप ऑक्सीजन की बात करो तो क्या होगा formula, weight of oxygen atom divide by total weight, बोलते हो कि नहीं, weight of Weight of what, organic compound, organic compound into hundred, यही बोलते हो ना यार।
Yes.
और ये दिया हुआ है ten percent, it is given ten percent, तो टेन इज इक्वल टू बोलो weight of oxygen, only one atom of oxygen है, तो वन एटम ऑक्सीजन का वेट कितना होता है बच्चे, it is sixteen gram divide by molecular weight, यही तो नहीं पता है, मोलर मास यही तो नहीं पता बच्चे जी, तो हम इसको एम मान लिए, इन टू बोलो हाउ मच, हंड्रेड, तो बच्चे एम इधर आएगा, टेन इधर आ जाएगा, तो एम क्या आ गया, M is sixteen into hundred divide by ten, देख लो टेन कैंसिल आउट हो गया, कितना हो गया one sixty gram, one sixty gram is the right answer. Clear हो गया हर किसी का बच्चे जी? यस बच्चे, मिहिर बच्चे वेरी गुड, बिल्कुल सही है बच्चे जी। यस बच्चे, ए, साक्षी बच्चे क्लियर हुआ अभी, इशिता बच्चे क्लियर हो गया, यस ठीक है बच्चे, प्रीसा बच्चे वेरी गुड, ठीक है बच्चे, तो ठीक है बच्चे जी, चलो इसको लिख लो बच्चे जी आप लोग, राइट डाउन।
यस सर, क्लियर हो गया।
यस ठीक है बच्चे जी, जिनका भी मिस्टेक हुआ बच्चे इसको कॉपी कर लो बच्चे, कॉपी कर लो बच्चे इसको। डन बच्चे, आगे बढ़े हम लोग।
Yes.
Yes sir.
Yes sir.
चल, तो this is all about the percentage composition and vapour density, density, ये सब पढ़ लिया बच्चे हम लोग। अब हम लोग बच्चे जी नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, तो है बच्चे इंपेरिकल फार्मूला। इंपेरिकल फार्मूला, Empirical formula. What is empirical form? कोई बताएगा क्या? किसी को कोई समझ है बच्चे? जो आईसीएसई में पढ़ा होगा उसको पता होगा, कहीं भी अगर आपको पता है व्हाट इज एम्पेरिकल फॉर्मूला। नहीं आता है तो कोई बात
सर, अ, जैसे अभी, अ, जैसे अगर, अ, C twelve H H, H twenty two O eleven है तो उसको हम लोग पूरा divide करेंगे टू से।
नहीं। C twelve एच ट्वेंटी टू ओ इलेवन है, हाँ बोलो।
या सर ओ ट्वेल्व या ओ बी ट्वेल्व ले लेंगे तो उसको टू से डिवाइड करेंगे तो सर सी सिक्स एच इलेवन और ओ सिक्स हो जाएगा।
ओके, अरे वाह, वेरी गुड बच्चे, वेरी नाइस। तो इसमें कौन होगा इंपेरिकल फार्मूला?
सेकंड वाला।
सेकेंड वाला बच्चे जी। क्या आप लोगों को समझ में आया बच्चे जी? अमन बच्चे आप आईसीएसई से हो? कौन से बोर्ड से हो बच्चे जी?
हाँ सर, आईसीएसई सर।
ओके ओके, ठीक है बच्चे, वेरी गुड। तुम्हारा परफॉर्मेंस सही जा रहा है बच्चे, ठीक है ना, तुम पढ़ोगे बच्चे जी। यस बच्चे, प्रीत बच्चे जी, you are facing problem in calculation. हाँ बच्चे जी, अगर बच्चे कैलकुलेशन में बच्चे प्रॉब्लम हो रहा है बच्चे जी ना, तो उसका तो आपको क्या करना पड़ेगा ना, जितना मैं क्वेश्चंस कराया हूँ ना आज, ठीक है, या प्रीवियस अभी तक जो सिक्स लेक्चर हुआ, सेवन लेक्चर हुआ, जितना भी कैलकुलेशन है ना, उसका प्रॉपर बैठ के दिन में कैलकुलेशन करो। क्लास जब खत्म हो गया ना तो बैठ के every day you have to give one hour time for calculation proper without using calculator, ठीक है ना। और ऐसा होगा कि आपको वन मंथ के अंदर आपका कैलकुलेशन स्पीड बढ़ जाएगा, प्रॉपर डेली बैठना पड़ेगा, ठीक है ना। और अगर मेरा हेल्प चाहिए तो आप मुझे बोलना, टू टू थ्री मैं डेली क्लास लेता हूँ बच्चे जी, डाउट क्लास, उसमें मैं सिखा दूँगा जो है, ठीक है ना। प्रॉपर वन आवर्स मेरे पास टाइम नहीं रहेगा सिखाने का, बट बिल्कुल बच्चे जी उसमें मैं कुछ टाइम बचे आपको, आप पहले मुझे व्हाट्सअप कर देना कि सर मुझे लिंक शेयर कर दो, तो मैं आपको वो सिखा दूँगा बच्चे जी, ठीक है ना, कैसे करेंगे। बट पर डे आपको करना पड़ेगा, पर डे करना पड़ेगा। दूसरी जो टेक्निक है कि कैलकुलेशन कंपलसरी है। दूसरी टेक्निक है क्या कि किसी नाइन टेंथ के टीचर को हायर कर लेना, ठीक है ना, वन मंथ के लिए सिर्फ नाइन टेंथ के जो मैथ के टीचर होंगे उसको कि सर मेरा कैलकुलेशन स्पीड बहुत वीक है, मुझे कैलकुलेशन करा दो जो है, तो आपको वन मंथ में आपका कितना होगा, थाउजेंड रुपए जाएगा यार, ठीक है। और वो आपको प्रॉपर आपको, क्योंकि डेली वो एक घंटा बैठ के आपसे कैलकुलेशन करवाएगा, आपको सिखा देगा बच्चे, ठीक है ना। तो आइदर वो कर लो, नहीं तो मुझसे कर लो, बिल्कुल बिल्कुल बच्चे ठीक है। देखो मैथ, मैथ का टीचर तो हूँ नहीं, मैथ वाला ज्यादा बेटर से करा पाएगा, ठीक है, डेफिनेटली बच्चे जी हमसे बेटर मैथ वाला करा पाएगा। बट ऐसा नहीं कि देखो मैं भी engineering किया हूँ तो ऐसा नहीं कि बिना मैथ पढ़े किया हूँ जो है, ठीक है, तो करा तो यार मैं भी दूँगा जो है, ठीक है ना। तो जो भी लगे आपको, आप दोनों से कोई, सबके लिए है, जिसको भी कैलकुलेशन में प्रॉब्लम हो रहा है बच्चे जी, दोनों टेक्निक है। आइदर कोई टीचर रख के नाइन टेंथ का, नाइन टेंथ का, इलेवन ट्वेल्व का टीचर मत रखना, ठीक है ना। उससे अच्छा जी कैलकुलेशन जो आपके छोटे आपके भाई को पढ़ाने आते होंगे, ठीक है, या आपके भाई कहीं ट्यूशन करने, आप भी तो नाइन टेंथ से आए हो ना यार, तो आप भी कोई टीचर होगा तो प्रॉपर सिर्फ कैलकुलेशन के लिए, और कुछ भी नहीं बचे, ध्यान रखना। और नहीं तो मुझे व्हाट्सअप करना बच्चे जी, और मैं आपको लिंक शेयर कर दूँगा टू टू थ्री। कभी कभी नहीं होता है, जैसे आज टू टू थ्री नहीं है क्योंकि मेरा कंटिन्यूअस लेक्चर है, अभी लेक्चर है, इसके बाद इलेवन टू वन लेक्चर है, फिर शाम को छः से आठ लेक्चर है, तो बीच में लेक्चर नहीं है मेरा जो है, ठीक है ना। तो हो सकता है कभी मेरा लेक्चर नहीं हो, बट मोस्टली बच्चे जी 99% मेरा लेक्चर होता ही है टू टू थ्री मार्गदर्शक क्लास बच्चे जी, ठीक है ना। तो मैं लिंक शेयर कर दूंगा, मैं करा दूंगा आपको, डोंट वरी बच्चे जी, बिल्कुल हम लोग हेल्प करेंगे आपको कैलकुलेशन स्पीड बढ़ाने में बच्चे जी, ठीक है ना। टीचर नहीं भी बाहर से लगाओगे तब भी बच्चे हो जाएगा, बट टीचर लगाओ ना लगाओ, मेरे साथ प्रैक्टिस करो ना करो, आपको मल्टीप्लाई करने आता है, डिवीजन करने आता है, प्रॉपर एवरी डे 1 आवर्स 1 मंथ तक देना है, ठीक है, और आपका स्पीड बढ़ जाएगा बच्चे जी। चलो देखो यहाँ पे बच्चे जी, यहाँ पे बच्चे अगर हम लोगों ने देखा इंपेरिकल फॉर्मूला, क्या है बच्चे इंपेरिकल फॉर्मूला यहाँ पे, तो ये जो C twelve H twenty two O twelve है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सुक्रोज बोलते हैं, बोलते हैं कि नहीं, दिस इज सुक्रोज, ठीक है ना। अब हमने क्या किया बच्चे, इसमें 2 से डिवाइड कर दिया तो क्या हो गया, C six H eleven O six. और किसी से डिवाइड कर सकते हो क्या?
No.
नहीं कर सकते हो। तो जो कॉमन फैक्टर होता है ना किसी भी मॉलिक्यूलर फॉर्मूला में, किसी भी मॉलिक्यूलर फॉर्मूला में, यस, अरे वेरी गुड बच्चे, वेरी गुड रक्षित बच्चे जी, ओके बच्चे, ठीक है बच्चे जी। तो यस बच्चे, श्रेया वेरी नाइस, बिल्कुल सही बोल रहे हो बच्चे जी, ठीक है। चलो, तो अगर कॉमन फैक्टर है किसी भी मॉलिक्यूलर फॉर्मूला में, अगर हम कॉमन फैक्टर से डिवाइड कर दें तो that will be the empirical formula. तो इसको बोलेंगे हम लोग मॉलिक्यूलर फार्मूला, इसको बोलेंगे empirical formula. And what is common factor है, क्या है कॉमन फैक्टर बोलो?
Two sir.
Two is, two is the common factor, ठीक है ना। मैं अदर एग्जांपल ले रहा हूं बच्चे जी, जैसे मान लो बच्चे मैंने लिया बच्चे जी C four H ten, this is molecular formula. तो व्हाट विल द empirical formula, बोलो क्या होगा इंपेरिकल फार्मूला, आप बोल सकते हो।
C two H five.
C two H five.
Yes, C two H five, yes very good बच्चे जी, C two H five, and this is empirical formula. What is the common factor here, क्या होगा कॉमन फैक्टर बच्चे जी?
Two again.
Two is the common factor, two is the common factor. Clear बच्चे जी, सबको समझ में आ गया बच्चे जी? तो हम क्या बोल सकते हैं, इंपेरिकल फार्मूला को अगर डिफाइन करना चाहे तो कैसे डिफाइन करेंगे, बोलो बोलो बच्चे जी।
Simplest ratio of integers.
Simplest ratio of atoms, simplest ratio of number of atoms बोल सकते हो कि नहीं? It is simplest ratio of number of atom. Integer करने की जरूरत नहीं है, सिंपल रेशियो मतलब ही होता है इंटीजर होना चाहिए। सिंपल रेशियो वर्ड यूज कर दिया, इसका मतलब है कि हमको इंटीजर होना चाहिए और कुछ नहीं होना चाहिए। तो it is simple ratio of number of atoms present in a molecule, got it? तो हम क्या लिखेंगे, मुझे डिफाइन करो, what is empirical formula? It is.
सिंपल रेशियो ऑफ, बोलो simple ratio of,
Positive ratio of atoms present in a compound.
हाँ, number of atoms present in a compound, present in a molecule या इन ए कंपाउंड, मॉलिक्यूल, ठीक है जी, इन ए मॉलिक्यूल या इन ए कंपाउंड, ठीक है ना, पूरा लिख दो, लिख लो। It is a simple ratio of number of atom present in a molecule, ठीक है। The most important thing is that what is the relation between molecular formula and empirical formula? आपको प्रॉपर एम्पेरिकल फार्मूला कैलकुलेट करना है। मतलब Mole Concept में सबसे ज्यादा कैलकुलेटिव पार्ट यही है, एम्पेरिकल फार्मूला बच्चे, ठीक है ना, यही सबसे पार्ट है जो आज के क्लास में नहीं कराऊंगा, नेक्स्ट क्लास में बच्चे जी इसी यही टॉपिक है बच्चे जी, एम्पेरिकल फार्मूला कैलकुलेट करना बच्चे जी। तो आज जस्ट हम लोग इंट्रोडक्शन दे रहे हैं कि थोड़ा बेसिक आपके दिमाग में चला जाए, तो नेक्स्ट क्लास में जब आना तो एम्पेरिकल फार्मूला थोड़ा पढ़ के आना मॉड्यूल से या कहीं से भी। तो बच्चे क्या होगा जी, हम क्या बोल सकते हैं, जो एम्पेरिकल फार्मूला होगा, एम्पेरिकल फार्मूला होगा इनटू कोई एक कॉमन फैक्टर होगा एन, बोल सकते हैं क्या, empirical formula into N will be, बोलो क्या होगा,
Molecule.
Molecular.
Molecular formula, बोल सकते हैं क्या। और बच्चे जब फॉर्मूला में ऐसा हो सकता है तो और, और क्या बोल सकते हैं बताओ जी, weight of, weight of empirical formula into N, देखो ना जब फॉर्मूला से तो वेट के भी फॉर्म में लिख सकते हैं हम लोग, वेट ऑफ, बोलो वेट ऑफ मॉलिक्यूलर फार्मूला, बोलो बोल सकते हो क्या, बोलो बोल सकते हो क्या,
Yes.
Yes sir.
ठीक है ना।
Yes, sir.
यहां से हम ये बोल सकते हैं क्या, एन इज इक्वल टू, देखो मोलिकुलर फार्मूला का जो वेट होगा वो क्या होगा, मोलर मास होगा, molecular mass, yes very good, molecular mass upon बोलो इंपेरिकल मास, बोल सकते हैं हम लोग, इंपेरिकल मास बोल सकते हैं हम लोग, इंपेरिकल मास बोल सकते हैं।
Molecular mass upon E dot F. Empirical mass.
तो लिख लो बच्चे जी, एक फार्मूला ए आ गया, ये दोनों फार्मूला काम है और एक फार्मूला ए है, तो लिख लो बच्चे जी। यस बच्चे, वेरी गुड बच्चे, सर वेरी नाइस, वेरी नाइस। मतलब आज के परफॉर्मेंस से आपके मतलब, अ, मैं 80% मतलब सेटिस्फाइड हूँ आपके क्लास के परफॉर्मेंस से, मतलब मैक्सिमम बच्चे से जो है, क्योंकि लगभग मोर देन 10 स्टूडेंट का इंटरेक्शन क्लास में हुआ बच्चे जी, और तभी रिजल्ट आएगा बच्चे जी, ठीक है। यस, कुछ बच्चे यार मुझसे, ए, ए मांग रहे थे, ए, प्रिया करके या पिया कोई बच्चा है जो मुझसे, ए, मॉड्यूल या असाइनमेंट की फॉर, ए, NEET लेवल का बच्चे जी। तो हमारा जो मॉड्यूल है ना, मॉड्यूल में जो ऑब्जेक्टिव्स है ना, they are for the NEET और जेई। ऑब्जेक्टिव ध्यान रखना, सब्जेक्टिव सिर्फ और सिर्फ jeeadvanced का है। तो सब्जेक्टिव वही करेगा बच्चा जी जो jeeadvanced की तैयारी कर रहा है। गेट इक्विप्ड करके लिखा हुआ है वो वही करेगा बच्चा जी जो jeeadvanced की तैयारी कर रहा है। अगर आप NEET की, सीईटी की और मेंस की तैयारी कर रहे हो तो ओनली ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करना है और कुछ नहीं करना चाहिए, ठीक है ना। और बाहर से असाइनमेंट मैं देता रहूंगा जैसे जैसे सिलेबस खत्म होता रहेगा। बच्चे हो गया, लिख लिया आपने इसको, डन।
Yes sir.
चलो बच्चे इसको लिख लो। और this is all about today's lecture. फिर बच्चे हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीक में बच्चे जी। Thank you very much.
Sir sir
हाँ बच्चे बोलो ना, बोलो।
हाँ सर, डीपीटी सर आप कब सेंड कर रहे हैं और कितने डीपीटी तक करना है?
मैं भेजूंगा ना, आज डीपीटी भेज दूंगा। मतलब कितना होगा आपसे, कितना पढ़ाया हूं ना कंसेप्ट, उस पर कितना आपसे होगा ये देख कर भेजूंगा, ठीक है, ठीक है ना, ठीक है।
Okay.
कोई मतलब there is no limitation, क्योंकि क्वेश्चन से कोई लिमिटेशन नहीं है।
Okay sir.
एटलीस्ट बच्चे अच्छे रिजल्ट लाने के लिए मतलब 150 से 200 के बीच क्वेश्चंस करना चाहिए हर चैप्टर पे, 150 टू 200, ठीक है ना, तो रिजल्ट अच्छे आते हैं, ठीक है। चलो बच्चे जी, so thank you very much for giving your precious time. Have a beautiful morning and
Thank you sir.
Thank you.
Thank you
all the
Thank you sir.
sir.
best for your hard work, जो कर आगे करते रहोगे। बाय बच्चे जी, थैंक यू वेरी मच।
<laughs> Bye sir.
चलो बाय।
Thank you sir. Bye sir.
Bye sir.
Thank you.